Hello everyone, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत ही खुश और मन लगाकर पढ़ाई कर रहे होंगे। बच्चों, आज मैं पूनम प्रजापत आप सभी बच्चों का कक्षा ग्यारहवीं के रसायन विज्ञान की पहली क्लास में स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज अपन जो सब्जेक्ट पढ़ने वाले हैं केमिस्ट्री, रसायन विज्ञान, इसके बारे में आपने कक्षा आठवीं, नवीं और दसवीं में भी पढ़ा है, है ना? पढ़ा है ना? हाँ, वहाँ पर आपको टीचर्स ने कुछ तत्वों के बारे में बताया, जैसे कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, कुछ अभिक्रियाओं के बारे में भी बताया, जैसे क्या हाइड्रोजन ऑक्सीजन मिलता है तो एच टू ओ बन जाता है, राइट? पढ़ा था, समझ में भी आया है। इसीलिए आज आप कक्षा दसवीं पास करके इलेवेंथ क्लास में पहुंच चुके हैं, राइट? जब कक्षा दसवीं में पास हो गए, इलेवेंथ में आ गए, तो वहाँ पर सब्जेक्ट का सिलेक्शन भी हो चुका है और आपने साइंस ले लिया है। साइंस लेने के साथ ही सब्जेक्ट जो है फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी भी ले लिया है। अब अपन जो है वो केमिस्ट्री पढ़ने वाले हैं, है ना? तो अब बच्चों थोड़ा सा कमर कस लो और आगे पढ़ाई की इस जर्नी को शुरू करो, क्योंकि जुलाई आ चुका है। जिन बच्चों ने अभी भी नहीं सोचा है कि हमें पढ़ना है, कि कब शुरू करें, वो आज मेरे साथ इस नई ऊर्जा और उमंग के साथ ये कार्य करना शुरू कर दें, राइट? तो बच्चों, अब अपन केमिस्ट्री में सबसे पहले क्या पढ़ेंगे कि रसायन विज्ञान जो शब्द है वो शब्द उसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है, राइट? उसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है, इसके जनक कौन है? तो बच्चों चलो अपन शुरू करते हैं अपना टॉपिक रसायन विज्ञान में केमिस्ट्री, जो रसायन विज्ञान जिसे हिंदी में अपन कहते हैं, उसमें अपन देखते हैं कि रसायन विज्ञान जिसे क्या कहा जाता है, केमिस्ट्री भी कहा जाता है, राइट? ये केमिस्ट्री जो शब्द है इसको सबसे पहले वैज्ञानिक लेवासिए ने क्या किया था, नाम दिया था, इसकी खोज की थी, राइट? किसने, किस वैज्ञानिक ने? लेवासिए ने, राइट बच्चों? लेवासिए ने इसकी खोज की और उन्होंने कहा कि मिश्र जिसका प्राचीन नाम है कीमिया, क्या है मिश्र जिसका प्राचीन नाम क्या है? कीमिया है। कीमिया शब्द से हुई है और जिसका रंग होता है, जिसका अर्थ होता है काला रंग, राइट बच्चों? काला रंग। और हम केमिस्ट्री में सबसे ज्यादा क्या पढ़ते हैं?
कार्बन, राइट, जिसका भी रंग क्या होता है? काला, ब्लैक। ओके, बात समझ में आ गई होगी। यानी सबसे पहले केमिस्ट्री शब्द की उत्पत्ति किसने की? किसने की? लेवासिए ने की। ओके, तो ये लेवासिए ने की, तो इन्हें फादर ऑफ केमिस्ट्री भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है बच्चों? Father of chemistry. तो थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं और अपन देखते हैं कि भारतीय रसायन विज्ञान के जनक कौन है। भारतीय रसायन विज्ञान के जनक कौन है? तो भारतीय रसायन विज्ञान के जनक बच्चों किसे कहा गया है? पीसी रॉय को। किसे कहा गया है बच्चों? पीसी रॉय को। बात समझ में आ गई होगी, है ना? यानी कि अपन ने रसायन विज्ञान जो शब्द है उसकी अर्थ को देखा, उसको किसने बताया, उसके जनक कौन है, भारतीय रसायन विज्ञान के जनक कौन है, समझ में आ गया। ये तो था कुछ बेसिक सी जानकारी रसायन विज्ञान के बारे में। बच्चों, आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी, है ना? तो अब आपको लग रहा होगा ना ये तो इंटरेस्टिंग है। बिल्कुल, ये बिल्कुल बहुत इंटरेस्टिंग है। तो जल्दी जल्दी बताइए कमेंट में कि कैसा लग रहा है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों को। ओके बच्चों, अब चलते हैं अपने अगले टॉपिक की ओर। क्या? रसायन विज्ञान की परिभाषा। रसायन विज्ञान की परिभाषा क्या है? बच्चों, रसायन विज्ञान जब हम शब्द सुनते हैं तो अपन देखते हैं कि आसपास कई चीज़ें हैं, है ना, वस्तुएं हैं जिन्हें अपन पदार्थ कहते हैं, राइट। यानी अपने चारों ओर जो भी वस्तुएं आपको दिखाई दे रही है वो सब पदार्थ हैं। तो उनके गुण कैसे हैं, कैसे दिखाई देती हैं, इनका जब अध्ययन किया जाता है तो वो अध्ययन किस में आता है? विज्ञान की शाखा रसायन विज्ञान में, जिसकी प्रॉपर डेफिनेशन कुछ इस प्रकार है। रसायन विज्ञान की परिभाषा जिसे आप एग्जाम में यदि लिखते हैं तो किस प्रकार लिखते हैं, आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही है। विज्ञान की वह शाखा जिसमें पदार्थों के गुण, उनकी संरचना और उनमें होने वाले परिवर्तनों का अध्ययन किया जाता है, वही विज्ञान की शाखा रसायन विज्ञान है। बात क्लियर हो गई होगी। तो बच्चों, आगे थोड़ा सा और बढ़ते हैं और अब पढ़ते हैं रसायन विज्ञान की शाखाओं के बारे में। शाखाएं क्या है? रसायन विज्ञान की जो शाखाएं हैं, मतलब आपके पास रसायन विज्ञान की एक बुक है, ठीक बात है। उस किताब को आप केवल चैप्टर्स पढ़ लिए हो गया ऐसा है, या फिर हमें पता होना चाहिए कि चैप्टर जो है वो रसायन विज्ञान की कौन सी शाखा में आता है। तो पहले शाखा पता तो हो।
कि कौन कौन सी होती है, तो उसके बाद ही तो चैप्टर्स को डिवाइड करेंगे, हाँ या ना। तो इलेवेंथ में इन चीज़ों को जानना थोड़ा सा ज़रूरी है बच्चों। तो चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं शाखाओं के नाम के बारे में, जिसका पहला नाम है क्या? कार्बनिक रसायन विज्ञान। तो कार्बनिक रसायन जो है वो क्या है, जिसमें अपन बच्चों क्या करते हैं, कार्बन हाइड्रोजन से बने हुए यौगिकों के बारे में पढ़ते हैं। इसके बारे में डिटेल में तो हम आगे पढ़ते रहेंगे, लेकिन अभी के लिए ये जान लें कि कार्बनिक रसायन का क्या मतलब है, जिनमें कार्बन हाइड्रोजन युक्त यौगिक आते हैं। सेकंड, दूसरा आता है अकार्बनिक रसायन। अकार्बनिक रसायन क्या होते हैं, जिनमें कार्बन हाइड्रोजन बंध नहीं, कार्बन ऑक्सीजन, कार्बन नाइट्रोजन, या फिर यूं कह दें ज्यादा आसान हो जाएगा कि कार्बन हाइड्रोजन बंध के अलावा अन्य कार्बन के साथ यदि कोई तत्व जुड़कर यौगिक बनाते हैं तो उनका अध्ययन जिस शाखा में किया जाता है उसे हम क्या कहते हैं, अकार्बनिक रसायन। राइट। अगला अपना शाखा का नाम क्या है, भौतिक रसायन, जिसे अपन जो भी अपने पास पदार्थ हैं उनके मात्रक, उनके मापन की पद्धतियां, उनको किस प्रकार लिखा जाता है, उन्हें किस प्रकार मापा जाता है, इनका अध्ययन करना है तो वो हम रसायन विज्ञान की कौन सी शाखा में करते हैं, भौतिक रसायन में। राइट। आगे चलते हैं, अगला जो अपना है लास्ट, वो शाखा कौन सी है, जीव रसायन। अपने शरीर में पाए जाने वाले हार्मोन्स, एंजाइम्स, केमिकल्स जो भी हैं, उनकी संरचनाएं, सूत्र क्या होती हैं, वो सब किससे जुड़े हुए हैं, रसायन विज्ञान से। इसीलिए हम क्या पढ़ते हैं, जीव रसायन विज्ञान। राइट बच्चों, तो आई होप आप सबको ये परिभाषा और शाखाओं के बारे में जानने से ये पता चल गया कि हमें एक बुक में कितने भागों में पढ़ना है। क्लियर? तो अब ये तो हुआ आपका सिंपल सा एक परिचय जो हमें रसायन विज्ञान के बारे में बताता है। अब हम आगे बढ़ते हैं और अब अपने टॉपिक पर आते हैं। आज अपन जो पहला चैप्टर पढ़ने वाले हैं, अपना पहला अध्याय, जिसका नाम क्या है, रसायन विज्ञान की मूलभूत अवधारणाएं। राइट। रसायन विज्ञान की मूलभूत अवधारणाएं क्या होती है, इस चैप्टर में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, कैसे टॉपिक्स होंगे, सोचो भाई, थोड़ा सोचना पड़ रहा है ना, ऐसे लग रहा है ना कहीं हार्ड तो नहीं होगा, ऐसा तो लग रहा ही होगा, लगता है अभी छोटे छोटे हो ना इसलिए, पर डोंट वरी, आराम से चिल करो। बहुत इजी चैप्टर है, क्योंकि मैं आपको पहले ही बता रही हूँ कि इस चैप्टर में कौन-कौन से टॉपिक्स हैं, यानी कौन-कौन से महत्वपूर्ण बिंदु हैं जो आपकी स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार हैं। राइट। तो आइए बच्चों शुरू करते हैं।
अपना पहला जो टॉपिक होगा वो क्या है? पहला टॉपिक होगा बेटा रसायन विज्ञान का महत्व। रसायन विज्ञान का महत्व मतलब क्या? अपने आसपास जो भी पदार्थ हैं वो अपने जीवन से जुड़े हुए हैं, है ना। अब वो चीज़ें केमिकल हैं कि नहीं है, हमारे जीवन में उसका कैसा यूज़ है, ये सब हम यहीं पर स्टडी करेंगे। इस क्षेत्र में कौन-कौन सी शाखाएं रखी गई हैं, किस तरह से उन्हें अपन पढ़ते हैं, वो सब हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ओके, आगे चलते हैं। अगला टॉपिक है द्रव। द्रव क्या है, यानी पदार्थ क्या होता है। मैं कहूँ कि कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जो जिसके अंदर रसायन नहीं हो, तो पदार्थ है तो वो भी रसायन ही हुआ ना। तो वो सब चीज़ें रसायन विज्ञान में पदार्थ क्या है, पदार्थ की जो प्रकृति है वो कैसी होती है, अवस्थाएं कैसी होती हैं, उनमें जो मापन होता है वो किस तरह से होता है, वो सब हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। उसके बाद जब अपन आगे बढ़ेंगे तो और इंटरेस्टिंग टॉपिक आएंगे, वो होंगे कि रसायन विज्ञान में जो रिसर्च किए हैं वैज्ञानिकों ने, उन्होंने कौन-कौन से नियम दिए हैं, तो वो नियम जो है उनके बारे में जानेंगे। उसके बाद अपन देखेंगे कि जैसे ही अपन आगे की ओर बढ़ते हैं तो अपने पास आता है परमाणु द्रव्यमान और आणविक द्रव्यमान। तत्व पढ़े, पदार्थ के अंदर तत्वों को देखा तो उनके कोई ना कोई उनका भार होगा, उनका मान होगा, वो हम कैसे गणितीय रूप में निकाल सकते हैं उसको भी हम इसी चैप्टर में डिस्कस करेंगे। और सबसे अगला है, थोड़ा ध्यान से सुनेंगे, अगला जो टॉपिक है वो है मोल संकल्पना। बच्चों, मोल संकल्पना एक ऐसा टॉपिक है जो इलेवेंथ क्लास का बेस है और ये टॉपिक आने वाले जितने भी कंपटीशन एग्जाम्स हैं उन सब में आपको बहुत हेल्प करने वाला है, इसलिए इसको बहुत ही अच्छे से आपको पढ़ना है। लेकिन वो तभी पढ़ पाओगे जब ऊपर के सारे टॉपिक्स आपको क्लियर होंगे। तो बच्चों अच्छे से इन सबको पढ़ के आपको मोल संकल्पना तक आना है। तो यहाँ पर आप डबल स्टार लगा के इसको नोट रखें कि मोल संकल्पना क्या है, राइट। आगे आता है टॉपिक आपका क्या, अगला टॉपिक आता है प्रतिशत संगठन और स्टोइकियोमेट्री और स्टोइकियोमेट्रिक परिकल्पना। ये टॉपिक्स जो हैं इसी चैप्टर में आगे अपन डिटेल में डिस्कस करेंगे। तब तक अब ये चीज़ें आपको क्लियर हो गई होगी। मैं ऐसा सोचती हूँ कि अब आपको आइडिया लग चुका है कि इस चैप्टर में क्या है और हम क्या पढ़ने वाले हैं, राइट बच्चों। तो चलिए अब शुरू करते हैं फर्स्ट चैप्टर का पहला टॉपिक, जिसका नाम क्या है, रसायन विज्ञान का महत्व, राइट। रसायन विज्ञान का महत्व।
बच्चों, रसायन विज्ञान का महत्व जैसे अपन पीछे अभी टॉपिक्स में पढ़ रहे थे तो वहाँ तो अपन ने जनरल सी बात की, थोड़ा सा और देखते हैं। रसायन विज्ञान जब भी हम पढ़ते हैं तो उसके महत्व को आते ही ये क्लिक कर जाता है कि इसमें इसका महत्व कहाँ कहाँ किस किस क्षेत्र में हो सकता है। तो कृषि क्षेत्र में है, बिल्कुल है ना। कृषि क्षेत्र में कैसे है, खेतों में कोई भी अनाज अगर उगाना है तो वहाँ पर यूरिया चाहिए, खाद चाहिए, तो वहाँ पर रसायन का तो यूज़ है ना। वैसे ही औद्योगिक क्षेत्र में बहुत है, कम समय में कम लागत में अच्छा प्रोडक्शन होना चाहिए, वहाँ भी है। और सबसे ज़्यादा आज जो डिमांड है वो रसायन की किस क्षेत्र में है? चिकित्सा के क्षेत्र में, राइट। और चिकित्सा में भी कौन सी ऐसी बीमारी है जहां आज सबसे ज़्यादा वर्क की ज़रूरत है, तो वो है बच्चों कैंसर। तो अब अपना अगला जो पार्ट है जो इसमें महत्वपूर्ण है वो यही है कि कैंसर के इलाज में उपयोग में लाई जाने वाली औषधि क्या है, राइट। हम सब उत्सुक हैं ना ये जानने के लिए, सोच रहे होंगे आप कि इसकी उपचार की औषधि है, बिल्कुल है, लेकिन अभी भी इस पर रिसर्च चल रहे हैं। तो औषधियों का नाम क्या है? औषधियों का नाम है क्या? सिस्प्लाटिन और टैक्सोल। यानी कैंसर के इलाज में उपयोग में आने वाली औषधि का नाम क्या है? सिस्प्लाटिन और टैक्सोल, राइट। बात समझ में आ गई होगी। आगे ऐसे ही इंपॉर्टेंट जो एक और डिजीज है वो है एड्स, राइट। तो उससे संबंधित एक और ऐसी अपन बात जो अपने को समझनी है, याद रखनी है, जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, तो वो है कि एड्स के लिए भी कौन सी औषधि उसके उपचार में काम में आनी है। सोचो बच्चों, है ना इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। इन दोनों में से एक क्वेश्चन एग्जाम में पक्का आता है, सोचो सोचो। तो ये इसका आंसर है क्या? ये रहा, क्या रहा इसका आंसर? इसका आंसर है एजिडोथाइमिडीन, राइट। यानी कि कैंसर के इलाज में उपयोग में आती है सिस्प्लाटिन और टैक्सोल, वहीं पर एड्स के अंदर आता है क्या? एड्स के इलाज के लिए आती है एजिडोथाइमिडीन। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी बच्चों। अगर आ गई है तो फटाफट फटाफट कमेंट में लिखते रहिए। वेरी गुड, सब लिख रहे हैं, yes ma'am, yes ma'am, very good very good. बहुत अच्छे होशियार इंटेलिजेंट बच्चे हैं मेरे, वो चाहते हैं कि हमें केमिस्ट्री जो है वो बहुत अच्छे से समझ में आए, राइट। तो चलते हैं आगे। अगला जो अपना टॉपिक है वो है क्या?
द्रव। ये क्या है? द्रव क्या है, है ना? ये सब जो द्रव्य शब्द है, ये कक्षा आप नाइन्थ में बहुत अच्छे से डिस्क्राइब करके पढ़ कर आए हैं। क्लियर? अब यहाँ पर भी इसको पढ़ना है, यानी ये हर क्लास में क्यों आ रहा है? क्योंकि ये इम्पॉर्टेंट है। रसायन विज्ञान इसके बिना अधूरा है, इसलिए सबसे पहले अपने को इसके बारे में जानना होगा, तभी हम आगे बढ़ पाएंगे। तो चलो बच्चों, द्रव क्या होता है थोड़ी सी इसके ऊपर चर्चा करते हैं। बच्चों, आपके सामने किताब रखी है, हाथ में आपके पेन भी है, राइट? आप बैठकर पढ़ाई कर रहे हैं, तो अब सोचो, क्या ये किताब कोई स्थान घेर रही है क्या? क्या इसका कोई वजन है क्या? पेन जो है उसको रखो, क्या वो भी कोई स्थान घेर रही है क्या? हाँ, घेर रही है। तो ये क्या है? सब पदार्थ है। यानी कि पदार्थ की परिभाषा जो है वो इसी शब्दों को मिलाकर बन जाती है। बच्चों, पदार्थ, द्रव्य को हम पदार्थ भी कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? द्रव्य को पदार्थ भी कहते हैं। और पदार्थ क्या होते हैं? वे वस्तुएं जो स्थान घेरती हैं या, या जिनका, जिनका कोई ना कोई द्रव्यमान होता है, क्या कहलाती है? क्या कहलाती है? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। वेरी गुड, कमेंट में लिख रहे हैं बच्चे क्या कि उसे हम द्रव्य या पदार्थ कहते हैं। वेरी गुड, वेरी गुड। तो शायद बात समझ में आ गई होगी, अब ये पता भी चल गया होगा कि हम आज किस पर डिस्कस करने वाले हैं। अपना मेन टॉपिक क्या है? द्रव्य, राइट। तो चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ताकि आप अच्छे से नोट्स बना सकें। ओके, अगला टॉपिक है आपका क्या बच्चों? अगला टॉपिक है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, पदार्थ की या द्रव्य की प्रकृति और अवस्था। ये प्रकृति और अवस्था क्यों बोल रहे हैं, क्या मतलब होता है, सोचिए, है ना। बताओ भाई, प्रकृति और अवस्था, अवस्थाओं के बारे में पढ़ा है ना, पदार्थ की अवस्थाएं। जल्दी जल्दी कमेंट में, बिल्कुल बच्चे लिख रहे हैं कमेंट में, गुड गुड गुड, जल्दी बताओ, जल्दी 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 जल्दी। कितनी अवस्थाएं हैं भाई पदार्थ की? तीन अवस्थाएं हैं, है ना। अब ये सोच रहे मैडम यहाँ तो स्क्रीन पे हमने फोटो देख लिया है ना, खुश हो गए। अरे केवल फोटो से नहीं चलेगा, बहुत कुछ है अभी, राइट। वेरी गुड, चलते हैं आगे। आओ बच्चों शुरू करते हैं। सबने सही आंसर किया है। पदार्थ की कितनी अवस्थाएं हैं भाई? तीन। ठोस, फिर द्रव, फिर गैस, राइट। अच्छा चलो आगे चलते हैं। सामने देखो आपके पास क्या है, सामने आपके पास ठोस, द्रव और गैस है, है ना। एक में जो अपनी वॉच ग्लास है उसमें कोई पदार्थ रख दिया, ठोस है। एक बीकर है जिसमें पानी जैसा कुछ है, लिक्विड है ना, द्रव है। और नीचे एक गुब्बारे जैसी स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है जिसमें कण दिखाई दे रहे हैं, छोटे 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 दिखाई दे रहे हैं ना, वो क्या है, गैस। ठीक है, ये बात तो समझ में आ गई, आपको पता भी है। लेकिन थोड़ा सा इसको विस्तारित रूप में देखें तो सामने एक डायग्राम दिख रहा है जो ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि ठोसों के कण कैसे होते हैं, द्रवों के कण कैसे होते हैं और गैसों के कण कैसे होते हैं, राइट। साथ ही वो ये भी बता रहा है कि किस चीज का आकार निश्चित है, आयतन निश्चित है और किसका आकार और आयतन निश्चित नहीं है, राइट। तो अब अपन इन्हीं बिंदुओं पर थोड़ी चर्चा करेंगे, तो आ जाइए फटाफट। ठोस, द्रव और गैस, इनमें अंतर थोड़ा सा देख लें। सबसे पहले ठोस, ठोसों में क्या देखेंगे अपन, क्या देखेंगे, कणों की स्थिति। हाँ या ना? पहला पॉइंट क्या है, कणों की स्थिति। कण की स्थिति कैसी है, कण पास पास हैं, दूर दूर हैं या बहुत ज्यादा दूर है। डायग्राम में देखकर बिल्कुल क्लियर है कि ठोसों के कण पास पास होते हैं, द्रवों के कण थोड़े दूर और गैसों के कण बहुत ज्यादा दूर दूर होते हैं, राइट। तो ठोसों में कण क्या होते हैं, कण पास पास होते हैं। द्रवों के कण क्या होते हैं, ठोस की तुलना में, जल्दी लिखो, तुलना में पास की दूर दूर, तथा गैस की तुलना में क्या क्या, राइट। आगे चलते हैं, क्या गैस में कण क्या होते हैं, दूर दूर होते हैं। बात समझ में आ गई होगी बच्चे, सबने सही सही लिखा है, वेरी गुड, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। पहला पॉइंट हो गया। अब दूसरा पॉइंट, दूसरा पॉइंट क्या है, जब कण की स्थिति देख ली तो ये कण कैसे रखे हुए हैं, पास पास हैं, दूर दूर है, देख लिया। अब जब पास हैं, दूर हैं, तो इनका आकर्षण कैसा है, यानी कि आकर्षण की क्षमता कैसी है, राइट। तो अब अपन इनको ये देख सकते हैं कि अपने पास जो कण हैं उनमें आकर्षण कैसा है।
ठीक है भाई, बिल्कुल बिल्कुल। अब आकर्षण क्या होता है इनमें, इन कणों के मध्य? अधिक। क्यों? क्योंकि ये बहुत पास पास हैं। सेकंड, आकर्षण क्या है? कम। ठीक है, थोड़ा कम होता है मतलब, और इसमें बहुत कम। बिल्कुल बात समझ में आ गई। थर्ड पॉइंट, आओ भाई, जब बच्चों कण देख लिए, आकर्षण देख लिया, अब अब क्या देखना है? अब देखना है कि इनका आकार कैसा होगा। आकार की बात करें तो आकार ठोसों का तो क्या होगा बच्चों? निश्चित। यस और नो? बिल्कुल। इसमें भी आकार क्या होना चाहिए? निश्चित कि अनिश्चित? आकार होता है अनिश्चित। क्यों भाई, क्यों होता है? फटाफट कमेंट में लिखो, जल्दी जल्दी। लिख रहे हैं, लिख रहे हैं, बिल्कुल। और गैसों में भी क्या होता है? अनिश्चित। राइट, ओके डन। आकार क्यों अनिश्चित है? थोड़ा सा अगर सोचें तो अपन देखते हैं कि पानी को अपन आप किसी भी पात्र में रख रहे हैं, कटोरी में और गिलास में, तो कटोरी में डाला वैसा हो गया, गिलास में डाला वैसा, तो आकार अनिश्चित। गैसों का तो वैसे ही अनिश्चित है, क्लियर है, कोई डाउट ही नहीं है। आगे चलते हैं, अगला लास्ट जो टॉपिक है वो क्या है आपका? अगला टॉपिक है, चौथा टॉपिक क्या है आपका? चौथा टॉपिक है क्या? चौथा जो टॉपिक है वो है आपका कण क्या? आयतन। राइट। अब ये आयतन कैसा होगा? आयतन में तो ज्यादा टेंशन नहीं है, क्योंकि जिसका आकार निश्चित है आयतन निश्चित होना है, लेकिन थोड़ा सा द्रव में रुकना पड़ेगा। आयतन कैसे? अगर आपने एक लीटर पानी लिया है तो आप किसी भी पात्र में डालो, पात्र अलग-अलग हो सकते हैं पर पानी एक लीटर ही रहेगा, तो द्रवों का आयतन भी निश्चित होता है पर गैसों का नहीं। तो सबसे पहले क्या लिखेंगे? आयतन किसका निश्चित भाई? ठोस का तो क्या होता है? निश्चित, कोई इसमें कोई डाउट ही नहीं है। और अगला क्या है? द्रव का भी क्या होता है? निश्चित होता है, हाँ या ना? बिल्कुल बिल्कुल। और यहाँ क्या होता है? अनिश्चित होता है। वेरी गुड बच्चों, बात समझ में आ गई होगी। यस और नो फटाफट फटाफट कमेंट में लिखो जल्दी जल्दी। क्या बात है, बड़े जोश के साथ पढ़ रहे हो आज तो, बहुत अच्छा लग रहा है। वेरी गुड वेरी गुड। चलो फटाफट स्क्रीनशॉट मारो इसका जल्दी से। ओके डन, चलते हैं आगे। अपना अगला टॉपिक, यहाँ तक बात बच्चों क्लियर हो चुकी होगी। इसमें कोई भी टॉपिक समझ में नहीं आता कमेंट में लिखकर पूछ सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, वेरी गुड। बच्चे कह रहे हैं सब समझ में आ रहा है। वेरी गुड भाई, सब समझ में आ रहा है, अच्छी बात है। चलो जी अगला टॉपिक पे आते हैं, और वो टॉपिक क्या है?
द्रवों का वर्गीकरण। बिल्कुल बिल्कुल। द्रवों का वर्गीकरण क्या है भाई? द्रवों का वर्गीकरण यानी कि द्रव्य या पदार्थ जो होते हैं उनको इतना आसान थोड़ी है वो छोटी सी चीज में समेट के रह जाए, नहीं, उसको भी समझना पड़ेगा। इसीलिए उसको समझाने के लिए आपके स्क्रीन पर चार्ट बनाया हुआ है। उस चार्ट में आप देख रहे होंगे कि द्रव्य को मुख्य रूप से कितने भागों में बांटा है, दो भागों में, जिसमें पहला है शुद्ध पदार्थ और मिश्रण। राइट? शुद्ध पदार्थ और मिश्रण क्या है? ये शुद्ध पदार्थ क्या होते हैं, ये मिश्रण क्या होते हैं? सोचो भाई, सोचो सोचो भाई, कमेंट में लिखो। बिल्कुल बिल्कुल, बच्चे कह रहे हैं सोच रहे हैं, क्या बात है भाई, तुम तो बड़े होशियार हो गए हैं। गुड गुड, सही है, सोच सोच लिया। बिल्कुल, कई बच्चे लिख रहे हैं समान कण हो, भिन्न भिन्न हो, क्या बात है। नाइन्थ क्लास का पढ़ा हुआ काम आ रहा है ना आज, जिसने अच्छे से पढ़ा उसको पता है। ठीक बात है, जिन्होंने पढ़ा हुआ है तो उसके लिए इजी भी रहता है, नहीं पढ़ा है तो उसके लिए मैं इजी कर रही हूँ ना आज, कोई दिक्कत नहीं है। तो चले चलो भाई, बिल्कुल सही सही कमेंट कर रहे हैं बच्चे, चलते हैं। तो सबसे पहले शुद्ध पदार्थ, बच्चों आपको पता है तो फिर मैं थोड़ा सा आपके साथ एक क्वेश्चन कर लेती हूँ ताकि आपका भी थोड़ा सा इंटरेस्टिंग माहौल क्रिएट हो जाए, है ना। तो बच्चों आपने घर में गेहूं का आटा सबने देखा है, देखा है ना? बिल्कुल। आज भी देखना ध्यान से, अब तक तो यूं ही चलता रहा, अब ध्यान से देखना कि क्या है। और मम्मियाँ जो हैं आजकल बड़ी परेशान है। अब आप सोच रहे हैं मैडम मम्मियाँ परेशान यूं ही रहती हैं, यूं ही डांटती रहती है, ना ना, वो इसलिए परेशान है कि हमारे बच्चे आजकल खाना नहीं खाते, उनके पौष्टिक आहार नहीं मिल रहा है। तो वो क्या सोचती हैं कि अगर एक समय दाल बना दें <clears throat> तो वो सब क्या होंगे, आराम से खा लें, और जो पौष्टिक चीज़ें मिलनी चाहिए बॉडी को वो भी, क्योंकि दाल में सबसे ज़्यादा प्रोटीन्स होते हैं, विटामिन्स होते हैं, राइट। तो इसलिए दाल को बनाना है। पर मम्मी ने कहा कि एक दाल में तो सारे गुण नहीं होते ना, सारी दालों को थोड़ा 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 ले लो। ठीक है भाई ले लो। अब मम्मी ने बहुत सारी दालें मिक्स करके रख दी। बच्चों सोचो, वो दाल जब मिक्स मम्मी ने किया है वो क्या है भाई, मिश्रण है कि शुद्ध पदार्थ है? सोचना, जल्दी कमेंट में बताओ कि क्या है। कमेंट में लिख दिया गया है, बच्चों ने लिखा है कि शुद्ध पदार्थ आटा है। बिल्कुल, क्या बात है, बिल्कुल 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 भाई, समझ में आ रहा है इसका मतलब, है ना। तो बच्चों इसी को अपन आगे लेकर चलते हैं और थोड़ा सा पढ़ते हैं। सबसे पहले क्या है आपका शुद्ध पदार्थ। बच्चों शुद्ध पदार्थ की डेफिनेशन क्या होगी आपको पता तो चल गया, एग्जाम्पल मैंने दिया तो, पर थोड़ी परिभाषा भी आनी चाहिए। शुद्ध पदार्थ क्या होते हैं? वे पदार्थ जब एक दो या दो से अधिक वे पदार्थ जब आपस में मिलते हैं तो वो निश्चित संगठन में होते हैं, राइट। क्या होते हैं? निश्चित संगठन में होते हैं। जब दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक अधिक पदार्थ आपस में आपस में निश्चित संगठन में मिलते हैं, निश्चित संगठन में मिलते हैं तो वे क्या कहलाते हैं? शुद्ध पदार्थ कहलाते हैं। राइट, बात समझ में आ गई होगी। गेहूं का आटा is the best example, right. अब बेस्ट एग्जाम्पल तो ठीक है, शुद्ध पदार्थ को हमने फिर से वर्गीकृत कर दिया और क्या ले लिया? दो भाग आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं, कौन से? पहला तत्व और दूसरा यौगिक। बात समझ में आ जानी चाहिए। कितने भागों में बांटा है पदार्थ को? कितने भागों में बांटा है भाई? सॉरी, शुद्ध पदार्थ को तत्व और यौगिक। बच्चों बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अब आ जाओ भाई, तत्व क्या होते हैं? अब तक आपने तत्व को बहुत पढ़ा है, है ना? अब आप सोच रहे हैं ये कभी समझ में आया नहीं, आज भी नहीं आया। रुको रुको रुको, आएगा, आज पक्का समझ में आएगा। आज जब यहाँ से क्लास ऑफ करके जाओगे तो तत्व यौगिक का बेसिक कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर, प्रॉमिस, राइट? पर ध्यान से देखना पड़ेगा, जल्दी चलो। तो तत्व जो होता है बेटा, उसके जो घटक होते हैं वो कौन से होते हैं, थोड़ी सी चर्चा कर लें। क्या आपने तत्व को पढ़ा तब आपके टीचर्स ने बहुत कुछ बताया था उस समय, क्या कि हाइड्रोजन होता है, कार्बन होता है, ऑक्सीजन होता है। तो आप सब कंफ्यूज थे कि आवर्त सारणी में पढ़ी थी उसमें तो हाइड्रोजन था पर ऑक्सीजन केवल ओ था, अब ओ टू भी लिख रहे हो, ये सब क्या है? कुछ नहीं, ये सब तत्व है। अब जो घटक मैंने लिखा है वो घटकों में ही क्या होता है बच्चों, दो भाग होते हैं, परमाणु भी और अणु भी। बिल्कुल बिल्कुल, तत्व में परमाणु भी होते हैं और अणु भी होते हैं। परमाणु क्या है? परमाणु सूक्ष्मतम कण है, राइट? अगर कण समान है तो वो तत्व है, समान है पर दो हैं तो वो अणु है, राइट? फॉर एग्जाम्पल जैसे हाइड्रोजन है, सोडियम है, पोटेशियम है, ये ऐसे तत्व हैं जो हमेशा हमें एक अकेले ही दिखाई देते हैं, राइट। तो ये परमाणु है, इन्हें तत्व कहा गया। लेकिन कुछ तत्व जैसे ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, क्लोरीन ऐसे हैं जो हमेशा हमें अणु के फॉर्म में फॉर्म में मिलते हैं, राइट। तो ये जो परमाणु और अणु है ये सब क्या है बच्चों, एक तत्व का ही भाग है। आज बात समझ में आ गई। तत्व के कितने घटक? दो, परमाणु और अणु। परमाणु जो अकेले होते हैं, अणु जो दो परमाणु जुड़कर बने होते हैं। क्लियर? लेकिन होते दोनों ही तत्व हैं। ओके डन। आगे चलते हैं थोड़ा सा, शायद आज तत्व बिल्कुल क्लियर है, कमेंट में लिखते जाओ जल्दी जल्दी जल्दी। यौगिक, यौगिक क्या है? यौगिक जो है वो किससे मिलकर बना होता है? तत्वों से ही मिलकर बना हुआ होता है। जब दो या दो से अधिक भिन्न तत्व लेकिन संगठन निश्चित, संगठन कभी बदलना नहीं चाहिए, तो वो क्या होता है, उसे क्या कहते हैं? उसे हम यौगिक कहते हैं। जब दो या दो से अधिक से अधिक भिन्न भिन्न तत्व, भिन्न भिन्न तत्व क्या करते हैं? एक निश्चित संगठन, संगठन में आपस में जुड़ते हैं। ओके, तो उसे हम क्या कहते हैं? यौगिक कहते हैं। जैसे H2, इसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात निश्चित है, उसका संगठन कभी नहीं बदलता। वहीं CO2 जिसका भी बिल्कुल संगठन निश्चित है। बात समझ में आ गई होगी, यहां तक तो क्लियर है। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। आपने चार्ट में देखा कि मिश्रण जो था वो क्या है, वो भी फिर से क्या किया गया है, वर्गीकृत किया गया है। तो वो कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है, तो अपन देखेंगे कि अपना जो मिश्रण है वो मिश्रण जो है वो कितने भागों में बच्चों, दो भागों में। पहला समांगी और दूसरा विषमांगी, राइट। अब अपन जो समांगी और विषमांगी और मिश्रण है उसको अच्छे से एक बार फिर से थोड़ा देख लेते हैं कि ये क्या है। ओके, आइए, मिश्रण की परिभाषा तो मेरे बच्चों को पता है, मैंने भी बता दी, तो ज्यादा बोरियत नहीं फैलाते हैं और अपन टॉपिक पे सीधा आ जाते हैं। और उसके कितने भाग, दो।
क्या नाम है भाई? पहला क्या है? समांगी, बिल्कुल। दूसरा क्या है? विषमांगी। बच्चों, ये कक्षा नाइन्थ में आया था क्या? जल्दी बताओ, कमेंट में फटाफट फटाफट लिखो। हाँ बच्चे, जल्दी बताओ, जल्दी। आया है क्या? आया है, पता है, इसका मतलब थोड़ा थोड़ा आइडिया है, बिल्कुल होना चाहिए, थोड़ा आइडिया है, इसका मतलब अब समझ में आ जाएगा। सम और समांगी, समांगी और विषमांगी यानी विषम मतलब अलग अलग, राइट। समांगी मिश्रण, मिश्रण का मतलब तो दो या दो से अधिक पदार्थ आपस में मिलते हैं, डन। अब जब वो मिल रहे होते हैं तो अपन देखते हैं कि कोई पात्र में अपन ने पानी ले लिया, ठीक बात है, और पानी लेकर के, ये तो पानी यानी कि जल हो गया, और उसमें अपन ने चीनी को मिला दिया, ठीक है ना। जैसे ही मिलाया तो अब मिलाने नहीं लगना, अब चले गए कि हम लोग लेके आते हैं, अभी देखते हैं, नो नो रुक जाओ, अभी कहीं नहीं जाना, अभी यहीं पे पढ़ो, ओके। तो चीनी और पानी को मिलाया तो एकदम डिसॉल्व हो गई, एकदम क्लियर सॉल्यूशन हो गया, कोई दिक्कत नहीं। अब क्या अपन इनको अलग-अलग देख सकते हैं क्या? नहीं, वो तो उसके अंदर घुल चुकी है। तो जो आपस में पूरी तरह से घुल जाते हैं उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें कहते हैं समांगी मिश्रण, राइट। एक डायग्राम आपको उसकी परिभाषा को बता दिए। बिल्कुल ऐसे ही यदि आप क्या करें, एक पात्र में दाल के दाने डाल दें, ठीक है, दाल डाल दी और इसमें कंकड़ डाल दें, ये कंकड़ है। पात्र में रखी हुई दाल और कंकड़ का साइज अलग-अलग है, पर समझ भी आ रहा है ना अलग-अलग, जो आपस में मिले नहीं है। तो बच्चों ऐसे पदार्थ कौन से होंगे, ऐसे मिश्रण कौन से होंगे? वो होंगे विषमांगी। बात समझ में आ गई? देखो साइंस कितना इजी है, डायग्राम से परिभाषा याद हो गई, राइट। परिभाषा क्या बनी, फटाफट फटाफट लिखो कमेंट में जल्दी जल्दी कि समांगी की परिभाषा क्या होती है, जल्दी। समांगी की परिभाषा होती है, किस किसने लिख ली भाई, क्या बात है, जल्दी जल्दी लिख तो रहे हो। चलो चलो मैं बता देती हूँ अभी तो, फिर आप मुझे लिखकर बता देना। समांगी मिश्रण क्या होता है? जब दो या दो से अधिक पदार्थ, दो या दो से अधिक पदार्थ आपस में, आपस में पूर्णतया मिलते हैं या मिल जाते हैं, तो क्या कहते हैं उसे? समांगी विलयन। और वहीं परिभाषा इसकी जस्ट उल्टी क्या होगी? जो पूर्णतया नहीं मिलते हैं विषमांगी पदार्थ कहलाते हैं। जब दो या दो से अधिक पदार्थ आपस में पूर्णतया नहीं मिलते हैं, नहीं मिलते हैं तो क्या हो जाते हैं? विषमांगी। ठीक है, यहां तक टॉपिक क्लियर हो चुका होगा। अगर हो गया है तो फटाफट कमेंट में यस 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 लिखते चलें जल्दी। अब अपन थोड़ा सा इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन करते हैं, क्योंकि बहुत थ्योरी पढ़ ली है ना, अब बोर होने लग गए होंगे, मैम कब से आए, जब से आए तभी पढ़ा ही रही हूँ। चलो अब ठीक है, अब थ्योरी नहीं, अब थोड़ा सा क्वेश्चनिंग करते हैं, राइट। तो शुरू करते हैं अपना पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन है कि हवा वायु किस प्रकार का मिश्रण है? जल्दी कमेंट करो जल्दी कि किस प्रकार का मिश्रण है। जो सबसे पहले कमेंट करेगा इसका मतलब उसने सारी पूरी क्लास जो है वो बहुत ही ध्यान से पढ़ी है। जिसने पढ़ा है वही आंसर दे पाएगा, है कि नहीं? बिल्कुल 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 बिल्कुल। देखो कितनी जल्दी सबने एक ही समय में कितने सारे बच्चों ने आंसर कर दिया। इसका सब ध्यान से, मेरे होनहार बच्चे हैं, होशियार। हवा और वायु किस प्रकार का मिश्रण है बच्चों? बहुत सारी गैसेस है ना। कई बच्चों के तो क्वेश्चन ये आंसर ये क्लिक कर रहा होगा, मैडम बहुत सारी गैसें हैं, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, और इनका तो अनुपात अलग अलग नहीं। वहीं रुक जाओ, जहां सोचना शुरू किया वहीं, आगे नहीं सोचना क्योंकि गलत सोच रहे हो। ओके, ये जितनी भी गैसें हैं वायु में, हवा में, उन सब में जो भी गैसें हैं उनका संगठन बिल्कुल निश्चित है, राइट। ये सब आपने पढ़ा हुआ है। तो ये कैसा मिश्रण हुआ? समांगी। सबने उत्तर लगभग सही दिया है सब बच्चों ने। कौन सा मिश्रण है बच्चों? समांगी। Very good very good very good. तो अब एक और क्वेश्चन हो जाए। चलो चलो जल्दी जल्दी जल्दी, ये देखो स्क्रीन पर दूसरा क्वेश्चन क्या है, जल्दी पढ़ो जल्दी। क्या है भाई? क्या पीतल समांगी मिश्रण है? हाँ या नहीं? जल्दी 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 फटाफट बताओ कमेंट में, जल्दी जल्दी जल्दी। Very good very good very good very good, सबके आंसर्स आ रहे हैं, यस, हाँ बिल्कुल भाई बिल्कुल। ये सब बच्चों ने मेरी क्लास लगता है बड़ी ध्यान से पढ़ी है आज, बिल्कुल भाई। हाँ भाई, पीतल क्या है? एक समांगी मिश्रण है, राइट। पीतल किससे बना है सबको पता है, टेंथ में था ना, थर्ड चैप्टर धातु और अधातु वाला, उसमें पीतल था ना, किसका बना होता है? तांबा और किसका? टिन का। तांबा और टिन, राइट। तांबा और जो टिन है वो दोनों धातु है और धातुएं आपस में मिलकर के पीतल बना देती है। पीतल को देखकर बता नहीं सकता कोई कि इसमें तांबा और टिन दोनों मिले हुए हैं, राइट। इसीलिए तो एक ऐसा है, क्या है ये? एक समांगी मिश्रण है। क्लियर? Very good. अब थोड़ा सा एक क्वेश्चन, एक एक और, ठीक है। ये देखो, ये देखो, ये देखो, क्या आया भाई, कौन सा प्रश्न है? जल्दी जल्दी जल्दी। मेरे प्यारे प्यारे बच्चे हैं जिन्हें सब समझ में आ रहा है, इसलिए फटाफट आंसर कर रहे हैं भाई। जल्दी करो, जल्दी। देखो जो सबसे पहले करेगा इसका मतलब वो सबसे इंटेलिजेंट बच्चा है इस क्लास का। नमक और चीनी किस प्रकार का मिश्रण है? पढ़ लिया ना, बताओ आंसर क्या है, जल्दी जल्दी। मैंने बताया भी था, अगर जिसने ध्यान से सुना है तो इसका आंसर मैंने बता दिया था क्लास में, है ना। क्या था? नमक में चीनी मिला दें तो वो अलग से दिखेंगे, राइट। इसलिए कैसा है भाई, सब बच्चों ने सही आंसर किया है, वेरी गुड। आंसर हुआ क्या? ये कैसा है? विषमांगी। Very good, very good, excellent students, very good बेटे। चलो भाई अगला, अब चलो लास्ट, इस बार आगे नहीं, बस ये लास्ट लास्ट, ओके डन। ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, क्या है भाई? रुधिर कैसा मिश्रण है? रुधिर कैसा मिश्रण है? मैडम रुधिर को भी नहीं छोड़ा, इनको भी पकड़ लिया। अभी पदार्थ पदार्थ में रुधिर भी ले आई आप, जरूरी है ना, थोड़ा जरूरी है बेटा पढ़ना। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट भी है, बहुत बार पूछा गया एग्जाम में, बहुत बार, राइट। जो बच्चे स्कूलिंग में हैं इलेवेंथ क्लास में, उनके क्वेश्चन आता ही है कि मिश्रण के टॉपिक में से एक क्वेश्चन कंफर्म है, इसलिए इस टॉपिक को बहुत अच्छे से इसीलिए इतना डिटेल में कर रहे हैं, ओके। तो मिश्रण जो रुधिर है वो कैसा मिश्रण है? रुधिर जो है आपने पढ़ा है दसवीं क्लास में, रुधिर में क्या होते हैं? डब्ल्यू बी सी होती है, आर बी सी होती है, प्लेटलेट्स होती है, होती है ना। इनके अलग-अलग कणों के आकार होते हैं, इसलिए इनको पृथक पृथक देखा जा सकता है माइक्रोस्कोप में। तो ये कैसा मिश्रण हुआ फिर, जब देखा जा सकता है, अलग-अलग किया जा सकता है, तो ये भी हुआ क्या एक, थोड़ा मैं देख लूं किस किस ने कमेंट सही सही किया है। बिल्कुल बिल्कुल सही, सबने सही किया है। ये भी क्या है, एक विषमांगी पदार्थ। वेरी गुड। पढ़ने वाले हैं, अपना टॉपिक है द्रव्य या पदार्थ जो है आपका, उसके क्या गुणधर्म। अब ये गुणधर्म कैसे होते हैं?
द्रव्य के गुणधर्म और उसका मापन अपना टॉपिक है। बच्चों सोचो और कमेंट में बताओ कि गुणधर्म जो अब तक आपने पढ़े हुए हैं, क्योंकि टेंथ में भी तो रसायन विज्ञान था ही ना, केमिस्ट्री के टॉपिक थे ना, वहां पर आपने क्या पढ़ा था, गुणधर्म के नाम पर कितने प्रकार के पढ़े, राइट? तो फटाफट कमेंट में लिख रहे हैं बच्चे, बिल्कुल बिल्कुल, कितने प्रकार के पढ़े थे बेटा गुणधर्म अपन ने पढ़े थे दो प्रकार के। तो दो प्रकार के जो गुणधर्म आपने पढ़े थे वो कौन कौन से हैं, आपकी स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहे हैं, भौतिक गुण और रासायनिक गुण, राइट? बच्चों भौतिक गुण कौन से होते हैं और रासायनिक गुण कौन से होते हैं? भौतिक गुण क्या होते हैं? पदार्थ जो होता है उसका संगठन नहीं बदलता, जैसा है वैसा ही होता है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता, उसके गुणों में कोई चेंज नहीं होता, वो भौतिक गुण। लेकिन जिनके गुणों में चेंज हो जाता है वो रासायनिक परिवर्तन, राइट? ये टेंथ क्लास से हम पढ़ते आए हैं, क्लियर? तो अब भौतिक गुण में अपन देखते हैं कि अपने भौतिक गुण जैसे रंग हुआ, गंध, ठीक है, अवस्था, गलनांक, क्वथनांक, ठीक बात है, ये सब भौतिक गुण हैं जो क्या होते हैं, इनमें कोई परिवर्तन नहीं होता है, उनका अपन मापन कर सकते हैं, तो वो होते हैं भौतिक गुण। लेकिन रासायनिक गुण कौन कौन से होते हैं? जैसे ज्वलनशीलता, ज्वलनशीलता और अम्ल या क्षार के साथ पदार्थ की क्या क्रिया, बिल्कुल सही बात है जी, समझ में आ गई। यानी इनमें तो क्या होगा, परिवर्तन होता है, पर यहां पर परिवर्तन नहीं होता है, क्लियर? अब चलते हैं आगे, इसकी परिभाषा की ओर भी देख ले, थोड़ा सा देख लें। वे पदार्थ जिनके गुणों में बिना परिवर्तन के उनका क्या किया जा सकता है, मापन किया जा सकता है। तो वे पदार्थ जिनके गुणों में, जिनके क्या गुणों में, गुणों में बिना परिवर्तन किए मापन किया जा सके, वो कौन से परिवर्तन होंगे, वो कौन से गुण होंगे, वो भौतिक गुण होंगे। सही बात है। सेकंड, वही रासायनिक में क्या बताएंगे अपन, वे पदार्थ जिनका मापन बिना गुणों में परिवर्तन के संभव परिवर्तन के संभव नहीं है, नहीं है, उन्हें रासायनिक गुण कहते हैं। सही है। अब मापन, यहां पर एक शब्द आया है, क्या बेटा? मापन, दोनों में दिखाई दे रहा है। ये बात समझ में आई है, सबको समझ में आ गई होगी, बात क्लियर भी हो गई होगी कि भौतिक गुण कौन से, या इन शॉर्ट शब्दों में बोलूं मैं, इन सबको छोड़ करके केवल एक लाइन में बोलूं, जिनको आप देख लें जैसा है वैसा ही दिखाई दे रहा है वो भौतिक गुण, लेकिन जिनको देखने पर उनका परिवर्तन समझ में नहीं आ रहा है वो रासायनिक गुण, क्योंकि भौतिक गुण तो सामने से दिखाई देगा आपको, है ना, रंग है, अवस्था है, गंध है, दिखाई देती है ना, रासायनिक इतना आसानी से दिखाई परिवर्तन दिखाई नहीं देता, तो वो गुण रासायनिक गुण हो गए। क्लियर। दूध का दही में परिवर्तन दिखाई थोड़ी देता है, होकर के सामने आता है, राइट। तो इसी तरह से अपन इन चीजों को क्लियरिफाई कर चुके हैं। अब अपन जब अपन ने ये देख लिया तो अपना जो टॉपिक आ गया अगला क्या है भाई? मापन। अब मापन का मतलब क्या? अपन जब मापन को समझते हैं तो क्या मापन मतलब, अपन एक एग्जाम्पल से समझ लेते हैं, है ना। तो मापन जब अपन करते हैं तो मापन में कोई भी मापन करते हैं तो उसकी कोई ना कोई पद्धति होगी ना। तो आपकी स्क्रीन पर बोर्ड पे दिखाई दे रहा है मापन की अंतरराष्ट्रीय पद्धति, राइट, वो मात्रकों के लिए होती है। हो गई बात समझ में आ गई। तो ये जो मात्रक है उनका जो मापन आ रहा है वो क्या है बच्चों? अपन देखते हैं कि अपने पास जो है वो क्या है। एक बार अपन ये सोच लें कि अपने पास एक रूम है जिसकी लंबाई अपन ने क्या मान ली है, छह मीटर। एक कमरा है जिसकी लंबाई क्या मान ली भाई, छह मीटर मान ली, ठीक बात है। अब ये छह मीटर जो आपने मापी है उसमें छह क्या है, एक संख्या है, और एम क्या है, मीटर। मीटर क्या है, उसका मात्रक है जिसमें मापन किया है आपने, ठीक बात है ना। मापन से मात्रक आ गया। अब ये मात्रक क्या होते हैं, अब अपन अपने टॉपिक पर आ जाते हैं जो अपने को पढ़ना है। बात समझ में आ गई होगी। तो ये मात्रक क्या होते हैं, तो मात्रकों के बारे में जब बताया गया तो कहा गया भाई कि मात्रक किसी भी वैल्यू का आपको लेना है, लंबाई को मीटर में, द्रव्यमान को केजी में या ग्राम में, आयतन को मीटर क्यूब में या सेंटीमीटर क्यूब में, इस तरह से बहुत सारे मात्रक हैं। लेकिन ये कहां से आए? तो बच्चों अंतरराष्ट्रीय जो मानक पद्धतियां हैं वो मात्रक पद्धतियां जो है उनमें दो पर्टिकुलर पद्धतियां अपने को बताई गई है जिसे अपने को यहाँ पर डिस्कस करना है। वो कौन कौन सी है वो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही है। क्या वो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही है कि आपके पास एमकेएस और क्या है, एसआई है। सही बात है। अब एमकेएस है, एसआई है, बच्चों इसमें दो और हैं। एसआई में एक आती है सीजीएस और एक आती है अपने पास एफपीएस, राइट। लेकिन सीजीएस जो है वो एसआई के अंदर ही इंक्लूडेड रहती है और एफ जो एफपीएस हो गया फुट, पौंड और सेकंड जो समय के लिए है। अपन यहाँ पर इसको डिस्कस नहीं करेंगे, अपन मेनली किनको डिस्कस करेंगे, जो अपने को पूछा जाता है वहीं पर बात करते हैं। तो टॉपिक टू टॉपिक चलते हैं। तो एमकेएस, जब ये पद्धति बात की जा रही थी तो इसका मतलब था कि आपको कोई भी लंबाई है, अपने पास द्रव्यमान है और समय है, ठीक है, मेनली इन पर डिस्कस किया गया। और यही चीज अगर आपको एमकेएस में दिखानी है तो किस रूप में लिखोगे, और वहीं पर एसआई या सीजीएस में दिखानी है तो कैसे लिखोगे। तो कहा कि लंबाई को हमेशा यदि एमकेएस में व्यक्त करो तो मीटर और एसआई में व्यक्त करो तो सेंटीमीटर, ठीक है। द्रव्यमान को यदि आप व्यक्त करो तो केजी में, किलोग्राम में, और वहीं पर यहां पर किस में करोगे, ग्राम में। समय को किस में करोगे, सेकंड में, और यहां भी सेकंड में। बेटा समय तो हर जगह सेकंड में ही चलना है, तो अपने को ज्यादा टेंशन की जरूरत नहीं है। बात समझ में आ गई होगी। आपको मेनली इन चीजों के बारे में ही याद रखना है कि आपको लंबाई, द्रव्यमान और समय को किसमें व्यक्त किया गया है, क्योंकि अपना ज्यादा डिटेल में यहाँ पर नहीं है, पर जो आना है वो मैं यहाँ पर बता रही हूँ। क्लियर? शायद बात समझ में आ गई होगी। ओके डन, फटाफट कमेंट में लिखते जाएं। आगे चलते हैं, अपन इसी टॉपिक को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं और थोड़ा अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले अपन डिस्कस करेंगे किसके ऊपर बच्चों, अपन डिस्कस करेंगे द्रव्यमान और भार पर। ठीक बात है बच्चों, ये द्रव्यमान क्या होता है और भार क्या होता है। तो द्रव्यमान और भार, द्रव्यमान क्या होता है, किसी भी वस्तु में उपस्थित द्रव्य की मात्रा जो बदलती नहीं है वो उसका हमेशा द्रव्यमान कहलाता है। क्या कहता है, द्रव्यमान किसे कहते हैं? पदार्थ में उपस्थित द्रव्य की मात्रा ही उस पदार्थ का क्या कहलाता है, द्रव्यमान कहलाता है। ठीक बात है, बात समझ में आ गई है।
द्रव्यमान जैसे सोडियम है, पोटेशियम है, कार्बन है, नाइट्रोजन है, ये तत्व हैं, इनका कोई ना कोई तो द्रव्यमान है ना, बिल्कुल है। इनका जो द्रव्यमान है जैसे कार्बन, उसका परमाणु क्रमांक 6, तो उसका द्रव्यमान कितना होता है 12। तो 12, अब वो कभी बदलता नहीं है, उसको आप कहीं पर भी ले जाओ, आप पृथ्वी पर हैं तो वहां, चंद्रमा पर ले जाओ तो भी 12 ही रहना है, द्रव्यमान कभी बदलता नहीं है। वहीं पर दूसरी बात करें अपन भार की, भार जो होता है वो किसी भी पदार्थ का वह वजन है जो स्थान से बदल जाता है। स्थान की स्थिति बदल गई तो भार भी बदल जाता है, राइट। इसको मैं अभी एग्जांपल समझाऊंगी तो आराम से सुनो कि भार जो क्या होता है, किसी वस्तु का, किसी वस्तु का वह वजन जो क्या होता है, जो स्थिति के अनुसार या यूं कहूं क्या स्थान बदलने पर से बदल जाता है। फॉर एग्जाम्पल मैडम ये बात क्या हुई, कैसे हुई? आप सबने चंद्रमा का तो नाम सुना ही है, राइट, है ना। तो चंद्रमा पर और पृथ्वी पर यदि भार की बात करें, द्रव्यमान सब जगह स्थिर है बच्चों, भार की बात करूं तो अपना जो भार या वजन है वो कहां पर, चंद्रमा पर जाए तो केवल कितना रहेगा, एक बटा छह भाग ही रहेगा। जितना वजन पृथ्वी पर है उसका केवल एक बटा छह भाग ही वहां पर रहेगा। यानी कि हम वहां पर जाएंगे तो बहुत ही अपने आप को हल्के महसूस करने लग जाएंगे, राइट। तभी तो क्यों होता है ऐसा, ये डायरेक्टली जो है अगर अपन थोड़ा सा केमिस्ट्री में फिजिक्स को इंक्लूड कर रहे हैं तो वहां पर अपन ये देख लेते हैं कि जो ग्रेविटेशनल फोर्स होता है ना, वो क्या होता है, डायरेक्टली क्या हो जाता है, भार के इक्वल चलता है। तो जब वहां पर ग्रेविटेशनल फोर्स जो होता है, गुरुत्वाकर्षण बल जो होता है वो क्या होता है, कम होता है, कम होता है, उसकी वजह से वहां पर भार भी क्या होता है, कम होता है। तो बात समझ में आ गई। इसीलिए चंद्रमा पर मनुष्य जो है अपने आप को हल्का महसूस करते हैं, तभी तो उछल उछल कर चलते हैं। बात समझ में आ गई होगी, राइट। शायद एग्जाम्पल से द्रव्यमान और भार बिल्कुल क्लियर हो चुके होंगे बच्चों। कई बार एक मार्क्स का क्वेश्चन आ जाता है, इसलिए मैंने इसको थोड़ा सा आपको डिटेल में बताया है, तो इंपॉर्टेंट जरूर लगा दे, क्वेश्चन आते हैं इसीलिए डिस्कस किए जा रहे हैं। अगला अपना ये तो आपको समझ में आ गया, इसका स्क्रीनशॉट आप चाहें तो ले सकते हैं। डन। अब चलते हैं अपन आगे बढ़ते हैं अपना इसी के आगे अगला टॉपिक जो है वो स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है, आयतन, राइट।
अपन ने द्रव्यमान और भार के बारे में डिस्कस कर लिया, उसका मात्रक तो मैंने पहले ही बता दिया था कि द्रव्यमान को अपन किलोग्राम और ग्राम में व्यक्त करते हैं, ये तो कोई बात नहीं, हो गया क्लियर। अब आयतन, तो बच्चों आयतन क्या होता है? आयतन का मतलब होता है कि कोई भी वस्तु जितना स्थान घेरती है, किसे कहते हैं भाई? कोई वस्तु, कोई वस्तु स्थान घेरती है, जितना स्थान घेरती है वही क्या है, उसका आयतन है। सही बात है। आप सबके पास इसका एग्जाम्पल लें तो अभी किताब रखी हुई है, है ना, उस किताब को आप रखे हो इस तरह से, तो किताब जब रखी हुई है तो उस किताब की कोई ना कोई तो लंबाई है, कोई ना कोई चौड़ाई है और कोई ना कोई ऊंचाई भी होगी, राइट। लंबाई हो गई, चौड़ाई हो गई और थोड़ी बहुत ऊंचाई भी होगी, हो गई। इन सबको अपन जब आयतन के रूप में लिखते हैं तो अपन उसको कहते हैं कि लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई को अपन मीटर में व्यक्त कर सकते हैं या फिर सेंटीमीटर में भी व्यक्त कर सकते हैं। हाँ या ना बच्चों, बात समझ में आ गई। ये एमकेएस में है और ये सीजीएस में है। कनेक्टिविटी समझ में आ गई ना, मात्रक भी साथ ही समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर हम इसको लिख देंगे मीटर क्यूब या फिर लिख देंगे सेंटीमीटर क्यूब, राइट बच्चों, बात समझ में आ गई होगी कि हम जब किसी वस्तु द्वारा घेरे गए आयतन को ज्ञात करते हैं तो उसको हम लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई में व्यक्त करते हैं और वो हमेशा क्यूब की फॉर्म में आता है। बात समझ में आ गई होगी। चलो मात्रक समझ में आ गया, आगे चलते हैं। अपना अगला जो है वो क्या है, घनत्व। अब बच्चों घनत्व क्या होता है? घनत्व मतलब क्या? इकाई आयतन में उपस्थित किसी भी वस्तु का द्रव्यमान, राइट, वही क्या होता है, उस वस्तु का घनत्व कहलाता है। तो परिभाषा क्या हो गई घनत्व की? इकाई आयतन में उपस्थित वस्तु का द्रव्यमान, बिल्कुल, यानी कोई वस्तु के इकाई आयतन में उपस्थित उस वस्तु का द्रव्यमान, क्लियर, क्या कहलाता है? घनत्व कहलाता है। हो गई क्लियर। अब अपन इसका जब मात्रक निकालेंगे तो वो कैसे होगा? जैसे मैंने अभी आयतन में दिखा दिया था ना कि वस्तु को रखा, उसकी कोई ना कोई लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई, वैसे ही घनत्व की बात करें तो घनत्व में बच्चों हमेशा क्या आता है? द्रव्यमान बटा आयतन।
बात समझ में आ गई होगी, है ना? इकाई आयतन में उपस्थित किसी वस्तु के द्रव्यमान को हम उसका घनत्व कहते हैं। क्लियर? अब जब आप ये बात कर रहे हैं तो अपन चाहे एमकेएस में निकालो चाहे सीजीएस में, एमकेएस और सीजीएस, या फिर हम लोग क्या लिख सकते हैं, एसआई भी लिख सकते हैं। तो एमकेएस में क्या लिखोगे भाई? द्रव्यमान को केजी और आयतन को मीटर क्यूब। वहीं पर सीजीएस या एसआई में बात करें तो ग्राम और सेंटीमीटर क्यूब। क्लियर? तो मात्रक क्या हो गया घनत्व का? या तो हो जाएगा क्या केजी प्रति मीटर क्यूब, या फिर क्या लिख सकते हैं ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब। बात समझ में आ गई होगी, है ना मेरे बच्चों? छोटे छोटे मेरे प्यारे प्यारे बच्चों को समझ में आ रहा है ना? तो कमेंट में लिखते जाओ yes ma'am, okay very good. देखो बात समझ में आ गई। ये तो आपका मात्रकों में हो गया। एक सबसे लास्ट और इंपॉर्टेंट टॉपिक जो एग्जाम की दृष्टि से भी बहुत महत्वपूर्ण है, जिसका भी क्वेश्चन आता ही है, वो टॉपिक क्या है? ताप। तो अब ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? ये टॉपिक जो अपन एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, राइट? तो ये टॉपिक इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, इसको चलिए अपन देखते हैं। ठीक बात है। ये क्या, अब जो ताप होता है बच्चों, तो ताप जो है वो तीन पार्ट में डिवाइडेड है। ओके, तीन पार्ट में डिवाइडेड है मतलब अपन सबसे पहले इसको देखते हैं डिग्री सेल्सियस में, फिर देखते हैं केल्विन में, और फिर देखते हैं फ़ारेनहाइट में। बात समझ में आ गई होगी। डिग्री सेल्सियस में सोचो अपने पास वैल्यू जीरो डिग्री सेल्सियस है, ठीक है। अब ये जीरो डिग्री सेल्सियस को आपको किसमें कन्वर्ट करना है? केल्विन में। तो आप क्या करेंगे, Kelvin is equal to zero degree plus क्या लिख देंगे, दो सौ तिहत्तर पॉइंट वन फाइव। ये एग्जैक्ट वैल्यू है, आप इसे राउंड फिगर में दो सौ तिहत्तर भी लिखते हैं, कोई दिक्कत नहीं, आंसर सही बैठता है। ठीक बात है। वहीं आगे की ओर चले तो फ़ारेनहाइट की बात करें तो वो आता है अपने को, जब किसी को फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट करना है तो हम लिखते हैं नौ बटा पांच गुना डिग्री सेल्सियस प्लस थर्टी टू। ये वो फॉर्मूलाज हैं जो एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से एक क्वेश्चन आता ही है, तो आपको ये चीज याद होनी चाहिए ताकि आप अच्छे से इसको पढ़ सकें। बात समझ में आई? एक एग्जाम्पल देकर मैं समझा देती हूँ ताकि आपको वो चीज समझ में आ जाए, क्योंकि जब तक आप उस चीज को एग्जाम्पल से नहीं करेंगे तब तक आपको बात समझ में नहीं आएगी। उसके बाद में आपको एक प्रैक्टिस करवाएंगे, वो आप खुद करेंगे ताकि आपको क्लियर हो जाए। ठीक बात है। अपन यूं कहें कि अपने पास 25 डिग्री सेल्सियस है, कोई टेम्परेचर है, तो बताओ उसका मान केल्विन में कितना होगा और बताओ उसका मान फ़ारेनहाइट में कितना होगा, राइट। तो बच्चों 25 डिग्री सेल्सियस केल्विन में कन्वर्ट करना है तो क्या करोगे तुम? केल्विन में कन्वर्ट करने के लिए 25 प्लस कितना कर दोगे? 273। बात समझ में आ गई, यस और नो? वहीं पर अगर तुम फ़ारेनहाइट में करोगे तो फ़ारेनहाइट में क्या करोगे? नौ बटे पांच गुणा पच्चीस प्लस बत्तीस। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी। फटाफट इसका आंसर मुझे फटाफट कमेंट में लिखो ताकि बात समझ में आ जाए, और इसका स्क्रीनशॉट ले लो ताकि आपको ये बात बिल्कुल क्लियर हो जाए। बात समझ में आ गई होगी, क्लियर है ना? तो अब ये चीज तो हो गई क्लियर, ठीक बात है। अब यहाँ पर ये चीजें ठीक है, ये तो कर ली होगी। कितना आंसर आया जल्दी कमेंट में बताओ फटाफट फटाफट फटाफट, सब बच्चे जल्दी से बताएंगे कितना आया। इतना जोड़ा होगा ना, तिहत्तर में पच्चीस जोड़ा तो कितना आया? पांच और क्या हो गया तीन, कितना हो गया आठ, सात आठ नौ, और ये कितना हो गया दो सौ अट्ठानवे। बात समझ में आ गई होगी, है ना? तो इस प्रकार आप कैलकुलेशन तो खुद कर लेंगे, यहाँ कराने की जरूरत नहीं है, ये तो आपको आना चाहिए, इतना तो आप करेंगे ही। ओके डन, सब बच्चे सही आंसर कर रहे हैं, very good very good. Comments में अच्छे से फटाफट आंसर करोगे तो करने में भी मजा, और पढ़ाई जो आपको रिवीजन में साथ साथ करा रही हूँ, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो बता रही हूँ, वो सब भी अच्छा लगता है कि हाँ बच्चे बहुत ही उत्साह और उमंग के साथ पढ़ रहे हैं। ओके, तो चलते हैं अब आगे एक आपका उदाहरण जो आपको खुद करना है, फटाफट करो। देखिए आप इसको कितना जल्दी करके कमेंट में इसका आंसर लिखते हो। आपको लिखा है तीन सौ तिहत्तर केल्विन को फ़ारेनहाइट में बदलना है, ठीक है, ये आपको करना है। केल्विन को किस में कन्वर्ट करना है? फ़ारेनहाइट में। अब अपने पास बच्चों क्या है वो देख लो, फिर आप करना, मैं आपको समय दूंगी। तीन सौ तिहत्तर केल्विन है जी, अब इसको कन्वर्ट करना है किसमें? फ़ारेनहाइट में। केल्विन को फ़ारेनहाइट में करने के लिए अपने पास फॉर्मूला तो क्या है भाई, नौ बटा पांच गुणा डिग्री सेल्सियस प्लस थर्टी टू। हाँ जी, हाँ या ना? ठीक है, ये तो ठीक बात है, लेकिन जब अपन ये कर रहे हैं तो यहां तो डिग्री सेल्सियस है और ये वैल्यू तो केल्विन है, तो केल्विन को पहले किसमें कन्वर्ट करो? डिग्री सेल्सियस में। तो डिग्री सेल्सियस में कन्वर्ट करने के लिए क्या करोगे भाई? जल्दी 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 फटाफट देखिए, जल्दी करो।
क्या बात है, वेरी गुड, बड़े जल्दी जल्दी आंसर आ रहे हैं जी, बिल्कुल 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 सही में, बिल्कुल बच्चों ऐसे क्वेश्चंस जो हैं वो एग्जाम में आना ही है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए आपको साथ में प्रैक्टिस भी करवा रही हूं मैं। ओके, तो फटाफट देखो जल्दी से, आप देखिए जिस जिसने किया है अब एक बार मिलान करें कि जो मैं कर रही हूँ वैसे ही आपने किया है। तीन सौ तिहत्तर अपने पास केल्विन का फॉर्मूला क्या होता है भाई? डिग्री सेल्सियस प्लस दो सौ तिहत्तर होता है कि नहीं? बोलो जल्दी बोलो। और केल्विन में वैल्यू कितनी दी गई है? तीन सौ तिहत्तर, यहां पर माइनस दो सौ तिहत्तर बराबर में डिग्री सेल्सियस। यस और नो आ गया होगा। कितना आया? सौ आ गया ना। केल्विन में क्या कन्वर्ट किसमें हो गया ये सौ डिग्री सेल्सियस, राइट। अब ये डिग्री सेल्सियस में आ गया तो यहां तो कोई दिक्कत ही नहीं है। यहां पर अपन इसको नीचे की तरफ लिखकर देख लेते हैं कि नाइन बट्टा फाइव गुणा हंड्रेड प्लस थर्टी टू, हाँ या ना? अब ये काटो फटाफट, कितना आया? ट्वेंटी। अब ट्वेंटी इससे मल्टीप्लाई कर दो, वन एटी प्लस कितना आया? थर्टी टू। आंसर क्या आया? जल्दी बताओ जल्दी बताओ जल्दी बताओ, फटाफट देखें कितना आया भाई? दो आठ नौ दस ग्यारह और दो सौ बारह क्या फ़ारेनहाइट। वैसे तो कैलकुलेशन की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप बच्चे बहुत होशियार हैं और सबने सही आंसर किया है, जो बड़ा मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि बच्चे इतना मन लगाकर पढ़ रहे हैं। तो कंटिन्यू ऐसे ही पढ़ते रहो बच्चों, आपका फ्यूचर बिल्कुल सिक्योर है। क्लियर? तो बच्चों ये आपको समझ में आ गया, इसका स्क्रीनशॉट लो फटाफट देखिए जल्दी से, ताकि आपको बात समझ में आ जाए। ये क्लियर हो गया? ओके डन। आप चलते हैं आगे। अगला टॉपिक है अपना क्या? अगला टॉपिक है मापन में अनिश्चितता। बच्चों मापन में अनिश्चितता का क्या मतलब है, सुनो और सोचो भी साथ साथ में। कोई भी वस्तु को अपन जब मापते हैं, माप रहे होते हैं ना, जैसे चीनी है, उसको आपने मापा, दो किलो चीनी लाई, घर पे लाके देखा तो थोड़ा सा एरर आ रहा है, यानी मापन सही नहीं है, या तो अपनी मापनी तुला खराब है या जिससे लाए हैं उसकी खराब है। पर ऐसा होता ही है, थोड़ा बहुत जो अशुद्धि है, त्रुटियां हैं, वो सब जगह होती है। तो इन्हें हम कहते क्या हैं, इनको हम कैसे लिखते हैं? तो स्क्रीन पर आपको दो शब्द दिखाई दे रहे हैं, एक तो परिशुद्धता और एक यथार्थता। भाई क्या होती है?
परिशुद्धता क्या होती है और यथार्थता क्या होती है? तो बच्चों, ये टॉपिक आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा जब मैं इसको एक एग्जाम्पल से समझाऊंगी, है ना? क्योंकि जितना अच्छा एग्जाम्पल किसी चीज को रिप्रेजेंटेशन के लिए अच्छा होता है, उससे ज्यादा अच्छा कोई और चीज नहीं, तरीका हो ही नहीं सकता है। क्लियर? तो अपन देखते हैं परिशुद्धता और यथार्थता को हम एक एग्जाम्पल से ही क्लियर करेंगे। ओके, वो एग्जाम्पल क्या है सुनो। कोई तीन भाई हैं, सोनू, मोनू और चीकू। कितने भाई हैं? तीन भाई हैं। ठीक है जी, बिल्कुल बिल्कुल। अब सोनू लिख रही हूं मैं, आप ध्यान से सुनना। मोनू और चीकू तीन भाई हैं। तीनों को इनकी मां ने कहा कि बेटा चीनी लेकर आओ, दो किलो चीनी ले आना। तो तीनों ने कहा ठीक है भाई, दो किलो चीनी लेकर आए। तीनों चले गए, दो किलो चीनी लेकर तीनों भाई आ गए। अब उनकी मां ने कहा कि बेटा चीनी तो ले आए, जरा माप लो कि देने वाले ने जिससे तुमने खरीदा है उसने दो किलो बराबर दिया है क्या? क्या लेकर आए हैं वो? चीनी लेकर आए हैं। कितना? दो केजी। ध्यान से, अब दो केजी तो ले आए। पहला सोनू जो है उसने जब इसी चीनी को तोला तो इसके पास मान आया, पहली बार तोला तो one nine, one point nine three आया और दूसरी बार तोला तो वन पॉइंट नाइन फाइव आया। ठीक। सेकंड फिर मोनू ने कहा छोड़ो तुम, तुमसे नहीं होगा, मैं तोलता हूं। ठीक है भाई तुम तोल लो। उसने तोला तो वन नाइन्टी फोर आया और फिर आया वन नाइन्टी सेवन। मम्मा तो सोच रही है कर क्या रहे हैं, सही लाए हैं कि नहीं, अगलों ने ठग तो नहीं लिया। फिर चीकू ने कहा कि मैं भी ट्राई कर लूं लगे हाथ, क्या पता मेरे से सही आ जाए। तो उसने तोला तो आया क्या 1.99 और आया 2.01। ठीक है, ये वैल्यू तो आ गई। अब मैडम इनका आप कहना क्या चाहती हो, टॉपिक पे तो आओ। बिल्कुल बच्चों, ये दोनों मान जो वास्तविक मान है उसके नजदीक नहीं है, थोड़ा दूर है, पर आपस में नजदीक है। सही है, यानी कि वो मान जो परस्पर सन्निकट हो पर वास्तविक मान के सन्निकट नहीं हो, ऐसे मान क्या होते हैं? परिशुद्ध होते हैं। परिभाषा समझ में आ गई। परिशुद्ध क्या होता है? ऐसे मापन जब किसी वस्तु का किया जाए तो प्राप्त मान परस्पर सन्निकट हो पर वास्तविक मान के सन्निकट ना हो। वास्तविक मान क्या है? दो केजी, उसके सन्निकट नहीं है, तो ये क्या है? परिशुद्ध है। बात समझ में आ गई होगी। सेकंड, 1.94, 1.97, ये मान वो है जो ना तो परस्पर सन्निकट है ना ही वास्तविक मान के सन्निकट है, तो ये परिशुद्ध तो नहीं है। पर बात यथार्थता पर अटक रही है। यथार्थता क्या होगी? यथार्थता तब होगी जब वो सन्निकट मान के नजदीक हो, वास्तविक मान के नजदीक हो, तो वो क्या होगा? यथार्थ होगा। बात क्लियर हो गई होगी, राइट? तो ये मान ना तो परिशुद्ध है और ना ही क्या है, ना तो एक नंबर और इसको दो नंबर दे दो, एक और दो नंबर दोनों ही नहीं है, ये एक नंबर तो है और दी गई वैल्यू जो लास्ट में है वो परस्पर भी सन्निकट है और वास्तविक मान के भी सन्निकट है। इसका मतलब ये परिशुद्ध भी है और यथार्थ भी है। बात समझ में आ गई होगी। सिंपल से शब्दों में कहूं, दो आपस में सन्निकट मान हो लेकिन वास्तविक मान के सन्निकट ना हो तो वो परिशुद्ध होगा, पर यथार्थ नहीं। जो ना सन्निकट हो ना वास्तविक मान के निकट हो, ना यथार्थ ना परिशुद्ध। लेकिन जब सन्निकट हो वास्तविक मान के तो वो यथार्थ है, और परस्पर भी हो तो वो शुद्ध भी है। बात समझ में आ गई होगी बच्चों। तो थ्योरी तो हर जगह लिखी है, हम पढ़ भी सकते हैं, लेकिन एग्जाम्पल से समझ में आ जाए तो वो हमेशा के लिए क्या हो जाता है, अमिट हो जाता है। क्लियर? फटाफट इसका स्क्रीनशॉट मारो ताकि बात समझ में आ जाए और आप जब इसे रिवाइज करें तो भी बात क्लियर हो जाए। क्लियर? अब चलते हैं हम आगे, और ये रहा आपका टॉपिक। आपका टॉपिक क्या है अगला? आपका टॉपिक है वैज्ञानिक संकेतन। वैज्ञानिक संकेतन क्या होता है? वैज्ञानिक संकेतन क्यों लाया गया? ये संख्याओं में किस तरह से व्यक्त करने के लिए लाया गया है? सोचो, अब तक तो नहीं पढ़ा था, इलेवेंथ में ही क्यों? यहां से भी question most of important topic में से एक है ये, ठीक है ना, इसीलिए आपको क्लियरली समझाया जा रहा है। ओके, तो वैज्ञानिक संकेतन क्या होता है? वैज्ञानिक संकेतन का मतलब होता है किसी भी बड़ी संख्या को सरल रूप में, सरल रूप में व्यक्त किया जाए तो वो उस संख्या का कौन सा निरूपण कहलाता है? वैज्ञानिक संकेतन कहलाता है, राइट। और इसके लिए वैज्ञानिकों ने एक फॉर्मूला भी दिया, जो फॉर्मूला क्या है? कैपिटल एन इंटू दस की घात स्मॉल एन।
क्लियर? तो परिभाषा आपके बोर्ड पर आपको दिखाई दे रही है। क्या है? जब किसी संख्या को इस रूप में लिखा जाता है तो उसे वैज्ञानिक संकेतन कहते हैं। बात से क्लियर हो गई। आप जब वैज्ञानिक संकेतन में आप लिख रहे होते हैं तो वो है capital N into ten to the power small N. यहाँ एन क्या है बच्चों? यहाँ पर एन एक से लेकर नाइन तक कोई भी संख्या हो सकती है, यानी इकाई अंक में हो, दहाई नहीं चाहिए। इकाई अंक में होगा वो एन, राइट? और एन की जो पावर स्मॉल एन है, ये घातांक कितना भी हो सकता है, दो अंकों में, तीन अंकों में, जो पॉसिबल हो। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी, है ना? देखो बच्चों, टॉपिक को जितना आप टू पॉइंट टू पॉइंट पढ़ेंगे वो उतना ही इजी हो जाता है। इसलिए ज्यादा थ्योरी पर ध्यान ना देते हुए हम भी प्रैक्टिकल चीजों को करना चाहते हैं। मैं कोशिश कर रही हूँ ताकि आप जल्दी समझ जाएं। ओके, तो कमेंट में फटाफट लिखते जाएं कि आप लोगों को समझ में आ रहा है या नहीं। तो बात समझ में आ गई। एक एग्जाम्पल देती हूँ, कोशिश करते हैं कि ये क्या कहना चाहता है वैज्ञानिक संकेतन। जैसे अपने पास वैल्यू है टू फोर सिक्स इन इंटू लिख दो टेन टू दी पावर टू, ठीक है। एक अपने पास वैल्यू है फोर फाइव सिक्स एट नाइन और टू। अब बताइए दी गई संख्याओं को वैज्ञानिक संकेतन में व्यक्त करो। तो आप सोच रहे होंगे कि ऊपर वाली संख्या तो ठीक है मैडम, इतनी बड़ी नहीं है, पर नीचे वाली तो है। बिल्कुल, इसको आप वैज्ञानिक संकेतन में कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? तो हम क्या करेंगे कि हम चलेंगे सबसे पहले एन पर, ठीक है। ये एन क्या होगा, एक ही सा अंक होगा ना, इकाई अंक होगा। तो इसका मतलब आपका जो पॉइंट है वो कहाँ आना चाहिए, यहां पर। तो अपन लिखेंगे क्या, फोर पॉइंट क्या five six eight nine two. आपने पॉइंट कहाँ लगाया, एक दो तीन चार पांच, हाँ या ना? तो दस की घात कितनी हो गई, फाइव। बोलो हाँ या ना, बात समझ में आई या नहीं? जरा एक और एग्जांपल दे दूं, zero point zero zero one six. आ गई बात समझ में? अब इसको क्या लिखोगे आप, किस तरह लिखोगे? तो इस पॉइंट को आप इस तरफ ला रहे हो ना बच्चों, इसको तो आप इस तरफ ले जा रहे थे, यानी कि आप जब आगे की तरफ चल रहे हैं तो घातांक किसमें चलेगा, प्लस में आ रहा है। और आप जब इस तरफ पीछे की ओर आ रहे हैं तो घातांक किसमें लिखा जाएगा? माइनस में। छोड़ो मैडम, याद नहीं रह सकता, कोई बात नहीं, इतना तो याद रहेगा ना कि पॉइंट पहले लगा हुआ है और संख्या बाद में है। ठीक है, इतना तो याद रहेगा, पॉइंट पहले है और संख्या बाद में, तो पॉइंट किस तरफ आएगा? संख्या की तरफ तो लाए ना। जब आप पॉइंट को पीछे ला रहे हो तो हम क्या लिखेंगे, उसका घातांक क्या करना पड़ेगा, उसको हमें किसमें लिखना है? हमेशा माइनस में। किसमें? माइनस में। बात समझ में आ गई? सेकंड थिंग, जब संख्या के पहले लिखा ही नहीं गया है, दशमलव नहीं है और आप लगा रहे हैं, तो वो किस और होगा? प्लस में। बात समझ में आ गई? आई थिंक सबको समझ में आ गया होगा। क्लियर? पहले से पॉइंट लगा है ना, इस तरफ लाओ, कितना? एक दो तीन, राइट? 1.6 into ten to the power minus three. Clear बच्चों? बात समझ में आ गई होगी। तो चलिए कुछ प्रैक्टिस आपके साथ भी कर ली जाए। तो चलते हैं अपन अपना निम्न संख्याओं को वैज्ञानिक संकेतन में व्यक्त करो। तो पहली कौन सी है? 2.32.508, राइट? आप, आपको संख्या में किस तरफ ले जाना है? इस तरफ, राइट? आपको शॉर्ट नोट करना है ना, तो मैं लिख रही हूं यहां पर, एक तो इस तरफ, एक इस तरफ। यहां ले जाएं तो घात किस में चलेगी? प्लस में, और इधर लाएं तो घात किस में चलेगी? माइनस में। अब तो ठीक, अब कोई दिक्कत नहीं होनी भी नहीं चाहिए। ओके, शॉर्ट नोट में इसीलिए बता रही हूं क्योंकि एग्जाम में आएगा बच्चों क्वेश्चन। ओके, आइए आप बताओ, अपन इस तरफ ले जा रहे हैं तो ये क्या होगा? आपका घातांक फॉर्मूला याद है ना? बिल्कुल, देखो मैं फिर भी लिख रही हूँ, जल्दी जल्दी बताओ, जल्दी। आंसर आएगा 2.32508 into ten to the power two. Done, बात समझ में आ गई होगी। चले एक और एग्जाम्पल देखते हैं। ये एग्जाम्पल क्या कह रहा है? कहीं पॉइंट नहीं, इस तरह पॉइंट ले जाना है, एक ही संख्या होनी चाहिए। क्या हो? जल्दी बताओ, जल्दी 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 बताइए क्या होगी भाई? 2.340000। कितने अंक हैं? एक दो तीन चार पांच। Ten to the power five. Clear? Very good. Next क्या है भाई? चलें आगे। एरो देखो देखो देखो, पॉइंट किस तरफ? अब पॉइंट को यहां लाना है तो क्या लिखेंगे?
5.0 into ten to the power कहा? एक, दो, तीन, चार, माइनस फोर। राइट, सबके सही आंसर आ रहे हैं कमेंट में, सबने सही लिखा है, इसका मतलब वैज्ञानिक संकेतन सबको समझ में आ गया। बच्चों, ये वो टॉपिक है जो आपको टू मार्क्स इजीली दिला देंगे, इसलिए और इजी भी बहुत है, और जो आना एग्जाम में मैंने वही कराया, इसलिए फटाफट इसका स्क्रीनशॉट मारो ताकि आपको बात समझ में आ जाए। क्लियर? आप चलते हैं अपने अगले टॉपिक की ओर, जो कि इस प्रकार है। क्या है जी? सार्थक अंक। सार्थक अंक क्या है? सार्थक यानी वैल्यूएबल चीजें क्या होती हैं। कोई भी चीज को अपन देखते हैं, संख्या को देखते हैं तो अपन सोचते हैं क्या ये सार्थक है, यानी इसको अपन लिख सकते हैं, या वैल्यूएबल है। फॉर एग्जाम्पल बात करते हैं, जैसे अपन ने लिखा जीरो वन, ठीक है, एक लिखा वन जीरो। बताओ इन दोनों में से सार्थक में क्या चीजें हैं? इसमें शून्य का कोई सार्थकता नहीं है, केवल एक ही है, है ना। अगर रुपए पैसे में बात करूं तो एक रुपया है, एक ही तो रुपया है, लेकिन वहीं पर ये जीरो वैल्यू कर दी, इसकी कितनी बढ़ा दी? दस रुपए। हाँ या ना, बात समझ में आई? इसीलिए संख्या जो होती है, उस संख्या को जब आप लिख रहे हैं तो कौन सी सार्थक है और कौन सी सार्थक नहीं है, वो किस तरह से रिप्रेजेंट करेंगे, तो उसकी थ्योरी तो बहुत सारी है, उसके बहुत सारे नियम है, पर वो नियमों को मैं संख्याओं को दिखाकर एग्जाम्पल को लेकर ही आपको समझाऊंगी, ताकि आपको नियम तो एग्जाम में आएंगे नहीं कि सार्थक अंक किसे कहते हैं, नियमों का उल्लेख कीजिए, ना ना, ऐसा कुछ नहीं। संख्या दी जाएगी और पूछा जाएगा दी गई संख्या में कितने सार्थक अंक हैं, तो वो क्वेश्चन ही क्यों ना किया जाए, क्यों थ्योरी में जाए, राइट। तो अपना जो अगला अपन देखें तो सबसे पहले अपन देखते हैं कि जो सार्थक अंक है उसकी परिभाषा को अपन किस तरह से व्यक्त करते हैं। तो बस एक बार नजर डाल लेते हैं क्या कहना चाहती है। तो सार्थक अंक की परिभाषा कहती है कि भौतिक राशि को सार्थकतापूर्ण व्यक्त करने के लिए उपयोग में लाए जाने वाले अंक क्या कहलाते हैं? सार्थक अंक कहलाते हैं। बिल्कुल क्लियर, परिभाषा समझ में आ गई। इसको समझाने के लिए मैंने पहले ही तुम्हें क्लियर कर दिया था पॉइंट, राइट। अब चलते हैं आगे, अब देखते हैं कि सार्थक अंक जो है उनको अपन कैसे कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले अपन देखते हैं कि उदाहरण के लिए अपने पास क्या है, 0.007 में सार्थक अंक एक है, ठीक है। कैसे हुआ?
तो देखो बच्चों, अपने पास कभी भी कोई भी एग्जाम्पल आपके सामने हो तो ध्यान देना कि संख्या से पहले जो दशमलव है और शून्य है तो वो शून्य किस प्रकार सार्थक हो सकते हैं। ठीक, जैसे संख्या के बीच 808 शून्य सार्थक है, ठीक है, 1.01 शून्य सार्थक अंक है, 1.200 शून्य सार्थक है, 0.002 शून्य सार्थक नहीं है। पहला पॉइंट, अंकों के मध्य शून्य सार्थक है, ठीक, बट संख्या ना हो और शून्य हो केवल तो वो सार्थक अंक नहीं है। बात समझ में आ गई होगी, सार्थक का मीनिंग समझ में आया? तो देखो इसी एग्जाम्पल से ये बात समझ में आ गई। संख्या नहीं, दशमलव के बाद शून्य है, फिर अंक है, तो ये शून्य सार्थक अंक नहीं है। क्लियर? इसलिए यहाँ पर सार्थक अंक कितना दिया है? एक ही दिया है। ठीक है, बात समझ में आ गई होगी। आगे चलते हैं थोड़े और एग्जाम्पल की ओर। पहला एग्जाम्पल दिखाई दे रहा है बच्चों, देखो जितनी संख्या है वो सब सार्थक तो है ना। शून्य की तो बात हुई कि अब सार्थक होगा या नहीं, बाकी अंक तो सार्थक ही होते हैं, चाहे वो दो हो, पांच हो, आठ हो, तीन हो, कुछ भी हो। बस ध्यान किसका रखना है? शून्य का, कि शून्य कहाँ है कि वो सार्थक है और कहां पर है कि सार्थक नहीं है, राइट। तो यहाँ पर सार्थक अंक कितने हैं बच्चों? ये शून्य सार्थक है क्योंकि अंकों के बीच है, बाकी तो सब सार्थक है। तो काउंट करते हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह। कितने सार्थक अंक हैं? छह सार्थक अंक हैं। बात समझ में आ गई होगी मेरे बच्चों को? यस और नो? फटाफट कमेंट में लिखो जल्दी। अगला, अगला क्या है? आइए, अंकों के बाद भी अंक है जीरो, तो सार्थक ही तो हुआ। यस और नो अभी बताया था ना। तो कितने सार्थक अंक है? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह। फिर से छह सार्थक अंक है। चले आगे, आगे आता है अगला ऑप्शन, वो क्या है? 0.005। यहाँ अंक नहीं तो ये शून्य सार्थक नहीं। अब केवल सार्थक अंक कितना है बच्चों? एक। यस और नो, बात समझ आई या नहीं? सार्थक अंक क्या होते हैं? सार्थक अंक में अंक जब लिखे जाएंगे 1 2 3 4 5 6 7 8, जो भी है गणित में जितने भी अंक है, केवल शून्य पर बात रुक जाती है, राइट? तो अगर शून्य अंकों के मध्य तो वो सार्थक है। अंक से पहले हो और ना आगे अंक है पीछे अंक तो है, तो वहां पर शून्य सार्थक नहीं होगा। जो ये रहा एग्जाम्पल, अंकों के मध्य है तो सार्थक। सेकंड, अगर अंकों के आगे शून्य लिखा है तो वो बिल्कुल सार्थक होता है, राइट? तो अब मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूं जिससे आपको और क्लियर हो जाएगा। जो एग्जाम्पल एग्जाम में कई बार पूछा गया है वो क्या है? 2.0 into 10 to the power 2, 2.00 into 10 to the power 2, 2.000 into 10 to the power 2। Exam में पूछा जाता है कि इनमें सार्थक अंकों की संख्या बताओ, राइट? तो यहां पर सार्थक अंक कितने हैं? 2, यहां पर 3, यहां पर 4। यस और नो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों? क्यों भाई, क्यों है? क्योंकि संख्या के बाद शून्य है, संख्या के बाद शून्य, संख्या के बाद शून्य है, जो मैं पहले ही बता चुकी हूं। इस एग्जाम्पल को आप उतार लेना। और एक बात और, last but not the least, क्या है कि अगर इन दोनों में भी देखा जाए तो सबसे ज्यादा सार्थक कौन, या इन दोनों में भी देखा जाए तो सबसे ज्यादा स्थायी संख्या के रूप में जब व्यक्त किया जाए तो कौन सा है? वो ये रहा। क्योंकि दशमलव के बाद दो अंकों तक संख्याएं जो होती हैं वो सार्थक मानी जाती है, वो वैल्यूएबल होती है, उसके बाद नहीं। इसलिए एग्जाम में पूछा जाता है कि 2.0 और 2.00 में कौन सा स्थायी अंक है या संख्या है और इस, उस जो स्थायी है उसमें सार्थक अंक कितने हैं, तो आपको वहां पर लिखना है 2.00 सबसे अधिक स्थायी है और उसमें सार्थक अंक तीन है। क्लियर हो गई बात, समझ में आ गई होगी। रासायनिक संयोजन के नियम भी हम इसको बोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, पर शब्दों पर जाओ ताकि उनके अर्थ समझ में आए। ओके, रसायन और उनका संयोजन, कोई भी केमिकल है उनके संयोजन होंगे तो कोई ना कोई तो नियम आएंगे। पर अपन ने पिछले तो कुछ पढ़ा, आज अपन नियम पढ़ रहे हैं, ये कुछ रिलेशन जो है इनके बीच में समझ नहीं आ रहा होगा, क्वेश्चन दिमाग में क्लिक कर रहा होगा कि हम एक दूसरे को कोरिलेट क्यों नहीं कर पा रहे हैं, कर पा रहे हैं, हम सोच नहीं पा रहे हैं उस हद तक जहां तक अपने को सोचना चाहिए। तो थोड़ा सा मैं हिंट कर देती हूँ बच्चों। अपन ने सबसे पहले क्या पढ़ा था? द्रव्य यानी पदार्थ पढ़ा था। बिना पदार्थ के रसायन का कोई मतलब नहीं है, करेक्ट। वहां पदार्थ पढ़ा, पदार्थ लिया तो उसको को मापना पड़ेगा, तो मापन पद्धतियां पढ़ी। मापन पद्धतियां जब पढ़ी, माप लिया, तो उनमें जो मान है वो सार्थक है या नहीं है, उसको बहुत मात्रा में है तो अपन उसको शॉर्ट फॉर्म में वैज्ञानिक संकेतन में कैसे लिख सकते हैं, कर लिया। ये सब बातें क्लियर होने के बाद कोई भी पदार्थ लेकर के उसको मिलाएंगे तभी तो कोई अभिक्रिया होगी, और अभिक्रिया होगी तो नया उत्पाद बनेगा। तो ये जो अभिक्रिया हो रही है और नया उत्पाद बन रहा है, ये क्या है, ये किसने दिया, ये किसने बताया? तो किसी ने तो बताया, किसी ने तो नियम दिए थे ना। तो इसलिए अपन अब क्या पढ़ेंगे, इन अभिक्रियाओं को समझने के लिए, इन रिएक्शंस को समझने के लिए नियम पढ़ेंगे। इसलिए हम आज डिस्कस कर रहे हैं रासायनिक संयोजन के नियम। क्लियर, बात समझ में आ गई होगी। अब रासायनिक संयोजन के नियम जो हैं उसकी परिभाषा क्या होती है, प्रॉपर परिभाषा या फिर अपने शब्दों में कोई भी परिभाषा को अपन कैसे व्यक्त कर सकते हैं। क्लियर। अब परिभाषा क्या होती है, तो रासायनिक पदार्थ है, अभिक्रिया तो होगी, जब वो अभिक्रिया हो रही है तो जिन नियमों का वो पालन करती है वही रासायनिक संयोजन के नियम है। कोई दिक्कत नहीं है, बात समझ में आ रही है। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई कि रासायनिक संयोजन के नियम क्या होते हैं। तो इसकी प्रॉपर डेफिनेशन क्या है, आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रही है, दिखाई दे रही है ना कि क्या है। रासायनिक अभिक्रिया संपन्न होने के लिए जिन नियमों का क्या करती है, पालन करती है, उसे ही रासायनिक संयोजन के नियम कहते हैं। ठीक बात है राजा, बिल्कुल मेरे प्यारे प्यारे बच्चों को ये बात समझ में आ गई। अब बच्चों नियम कौन कौन से होते हैं, तो सबसे पहला नियम क्या है? सबसे पहला नियम है द्रव्यमान संरक्षण का नियम। द्रव्यमान को कैसे संरक्षित रखा जा सकता है, क्या होता है, ये सब डिस्कस करेंगे। सेकंड है स्थिर अनुपात का नियम। स्थिर अनुपात का नियम क्या होता है कि कोई भी अनुपात में जो भी पदार्थ, कोई भी यौगिक है, उसमें जो तत्व लिए गए हैं उनका अनुपात हमेशा स्थिर रहता है या फिर बदलता रहता है, क्या है, कैसा है, ये वहां डिस्कस करेंगे। थर्ड है क्या? थर्ड है आपका गुणित अनुपात का नियम। गुणित अनुपात का नियम कहता है कि कोई भी पदार्थ आप ले रहे हैं, उनमें जो तत्व हैं वो कितनी मात्रा में आपने लिया, तो क्या किसी भी माध्यम से प्राप्त करो उसका अनुपात वही रहना है, उनका जो गुणांक है वो वही होना है, तो वो गुणित अनुपात में डिस्कस करेंगे। अगला क्या है? अगला है आपका गेलुसेक का नियम। गेलुसेक का नियम गैसों के लिए आया है और अगला लास्ट आया है आवोगाद्रो नियम। तो इस प्रकार अपन थोड़ा-थोड़ा इसमें अपने को पता चला कि अपन क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। इस क्लास में अपन बच्चों डिस्कस करेंगे दो नियम, द्रव्यमान संरक्षण का और स्थिर अनुपात का नियम, ताकि आपको ये चीज समझ में आ जाए तो आपको इस क्लास में लास्ट तक जुड़े रहना है। ओके, अब अपन चलते हैं अपने पहले टॉपिक पर, अपना जो नियम है उसको डिस्कस करेंगे, है ना। तो डिस्कस करने के लिए कुछ कहते हैं बेसिक जो है वो पता चल जाए तो बात आसानी से समझ में आ जाएगी, है या ना? बिल्कुल। अब ये क्या बेसिक का मतलब क्या मैडम? बच्चों, अपन कोई भी नियम है या यूँ कहूँ कि जैसे अपन अपने केमिस्ट्री को ही लेकर बात कर लें, अपन लैब में जाते हैं तो लैब में जाते हैं तो लैब में प्रैक्टिकल करने ही तो जाते हैं। जब प्रैक्टिकल करने जा रहे हैं तो वहाँ पर अपने को क्या-क्या सामग्री चाहिए होती है? अपने को टेस्ट ट्यूब चाहिए होता है, सबसे पहले तो केमिकल ही चाहिए होता है, और उसके बाद में बीकर चाहिए होता है, है ना, तो कॉनिकल फ्लास्क चाहिए होता है। तो ये सब होंगे तभी तो आप प्रैक्टिकल कर पाओगे। अगर नहीं होंगे या फिर आपको पता ही नहीं होगा कि वहाँ पर क्या-क्या होता है तो आप प्रैक्टिकल करोगे कैसे, आपको वो समझ में कैसे आएगा। इसीलिए मैं ये नियम समझाने से पहले कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट आपको बताना चाहती हूँ। वो बेसिक कॉन्सेप्ट जो है आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं, देख रहे हैं ना। अब क्या-क्या है, अपने को परमाणु क्रमांक, परमाणु भार और अणु भार के बारे में थोड़ा सा डिस्कस करना है बच्चों। वो क्या है देखो, अपने सामने परमाणु क्रमांक, परमाणु भार और अणुभार लिखा हुआ है और एक अपने को तस्वीर भी नजर आ रही है, आ रही है ना, सबको आ रही है। इस तस्वीर में ए, ई और जेड किस बात को रिप्रेजेंट कर रहा है? वैसे तो आपने परमाणु क्रमांक, भार सबसे पहले कक्षा नवमीं में इनसे क्या किया था, रूबरू हो चुके थे, मिल चुके थे। ये अनजान व्यक्ति नहीं है, जाना पहचाना ही है, आपको पता है, लेकिन थोड़ा सा क्या है कि टाइम हो गया तो याद में नहीं होगा, कोई बात नहीं, टेंशन की कोई बात नहीं है, मैं समझा रही हूँ, ठीक। तो देखा कि यहाँ पर जो ए लिखा गया है वो क्या है, वो है आपका परमाणु भार। क्या है बच्चों? परमाणु भार, सही है। फिर लिखा गया है जेड, ये क्या है? परमाणु क्रमांक।
वहां पर ही बीच में लिखा गया है क्या है, ई। ये ई क्या है, एलिमेंट, जिसे अपन तत्व भी कहते हैं। कोई भी तत्व हो सकता है, सही है। तो ये समझने के लिए अपने को कुछ तत्वों को याद करना होगा। वो तत्व कौन-कौन से हैं? ज्यादा तो तत्व याद नहीं हो सकते, मैं जानती हूँ। आवर्त सारणी जब अपन पढ़ेंगे तो उसमें मैं आपको बिल्कुल ट्रिक्स के साथ वो बताऊंगी, लेकिन अभी के लिए क्या करें, तो कुछ तत्व मैं आपके लिए लेकर आई हूँ जिनको आपको याद करना है बच्चों, है ना। ज्यादा नहीं, आप दिन के पांच तत्व भी कर लेंगे तो आपको याद हो जाएगा। ओके, ज्यादा टेंशन नहीं लेना कि इतने सारे एक साथ नो, आप एक दिन में पांच करो हो जाएगा। तो अब देखो, अपने पास तत्व है, उसका परमाणु भार ऊपर और परमाणु क्रमांक नीचे लिखा जाता है, ठीक है। तो अपन क्या करते हैं, अपन लिखते हैं जैसे हाइड्रोजन, हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक एक, भार भी है। कार्बन, कार्बन में परमाणु क्रमांक छह और भार बारह, सही है। कार्बन छह और बारह, क्लियर, बात समझ में आ गई होगी। तो इनको आपको याद करना है। इनको याद किए बिना बेटा द्रव्यमान संरक्षण का नियम या जितने भी नियम मैंने आपको बताए हैं वो नियम को आप नहीं समझ पाएंगे। समझने के लिए इनको याद करना ही होगा बेटा। ओके, कोई दिक्कत नहीं आएगी, आप करना तो सही, आपको हो जाएगा। ओके, तो ये तो हो गई, ठीक है, परमाणु क्रमांक और परमाणु भार की बात। अब एक चीज और आगे दी गई है, लिखी गई है क्या बच्चों, अणुभार। अब ये अणुभार क्या है बच्चों? अणुभार जो होता है, अपन कोई भी तत्व है उसके परमाणु जो भार होते हैं उनको अपन यदि जोड़ लें किसी भी यौगिक में, तो उस यौगिक का जो भार बनेगा वो क्या कहलाएगा, अणुभार कहलाएगा। जैसे H two O है, ज्यादा बड़ा नहीं लेंगे, अभी आपके लिए छोटे से मैं समझा रही हूँ। एग्जाम्पल लिया मैंने बच्चों H two O, right बेटा, बात समझ में आ गई होगी। H two O लिया तो H two O में क्या है, H two O में अपने पास हाइड्रोजन और ऑक्सीजन है। कितने हाइड्रोजन बेटे? दो। कितना ऑक्सीजन बेटा? एक। ओके, समझ आई? आप देखो हाइड्रोजन दो, अंक तो अंक गुणा कितना होता है परमाणु भार। भार ही लेंगे, क्रमांक नहीं, भार की बात कर रहे हैं तो भार ही लेंगे, ठीक है। भार कितना हाइड्रोजन का? वन। यहां पर लिखा गया है स्क्रीन पर, आप बता सकते हैं वन। ओके, साथ में ये दोनों जुड़े हुए हैं ना, तो बीच में क्या लगाना है हमेशा? प्लस का निशान। आगे चलते हैं, कितने हैं अपने पास ऑक्सीजन, कितना है? वन। तो अब ऑक्सीजन वन है और इसका भार कितना होता है? सोलह। कहाँ लिखा हुआ है? ये रहा। हाँ या ना? बात समझ में आई? बिल्कुल। चलते हैं आगे। ये तो हो गई आपकी बात। यहाँ आ गए दो, यहाँ आ गए सोलह और ये हो गए अट्ठारह। यानी कि H two O का अणुभार कितना होता है? अट्ठारह होता है।
मेरे हिसाब से सारे बच्चों को ये बात समझ में आ गई होगी। आ गई है तो फटाफट कमेंट में लिखते जाएं यस मैम। ओके, तो इस प्रकार बहुत सारे तत्व अपन ने लिखे हैं, जैसे कि नाइट्रोजन 7 और 14, ऑक्सीजन 8 और 16, सल्फर 16 और 32, कैल्शियम 20 और 40, फ्लोरीन 9 और 19। इस तरह से सारे तत्व आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है, फटाफट ले लो ताकि आप इसको अपने फिर नोटबुक में, नोट्स में नोट कर सकें। ओके, जल्दी से स्क्रीनशॉट मारिए। ओके डन, चलते हैं आगे। अगला, अब अपन इसको तो समझ लिए, अब अपन अपना जो नियम है वो क्या है? अपना नियम है द्रव्यमान संरक्षण का नियम। ओके, कहते हैं कि आप जब पढ़ रहे होते हैं या आप किसी को समझा रहे होते हैं तो अगर आप उदाहरण से चीज़ों को परिभाषा तक लाएं किसी टॉपिक को, तो वो ज़्यादा इजीली समझ में आएगा, राइट? तो आज हमने वही कोशिश की है आपके लिए, ताकि थोड़ा सा नया तरीके से आपको समझाया जाए। ओके, तो बच्चों अपन द्रव्यमान संरक्षण का नियम पढ़ते हैं। सबसे पहला बेटा द्रव्यमान क्या और संरक्षण। द्रव्यमान बहुत बार सुन लिया, अच्छे से पढ़ भी लिया, समझ में भी आ गया है। संरक्षण क्या? पदार्थ का द्रव्य है उसमें और उसका कोई ना कोई मान है, वो संरक्षित है तो द्रव्यमान संरक्षण है, कोई दिक्कत नहीं। अगर संरक्षित का मतलब क्या मैडम, क्या समझाना चाह रही हैं आपको? स्क्रीन पर एक एग्जाम्पल दिखाई दे रहा है, दे रहा है ना, जिसमें अपन ने यहां पर लिखा है क्या, mercuric oxide, mercuric H G O, formula ये होता है, सबको पता है। फिर लिखा है मरकरी यानी एच जी और ऑक्सीजन मतलब ओ टू, हाँ या ना, यहाँ 2 लगा दिया और यहाँ पर भी 2 और रिएक्शन कंप्लीट है, ठीक बात है। आपने सॉलिड स्टेट में मरकरी को लिया, उसको जलाया, जैसे ही जलाया, जला करके देखा तो ये ब्लैक हो गया, इसकी डस्ट मिल गई और जो गैस निकली उसको गुब्बारे में भर दिया, भर दिया ना गुब्बारे में, दिखाई दे रहा होगा, हाँ या ना? जल्दी जल्दी जल्दी, बिल्कुल। तो ये बात अब देखो, जब अपन ने मरकरी को लिया था तो वो सॉलिड स्टेट में थी, सॉलिड स्टेट में थी ना मर्क्यूरिक ऑक्साइड, तो वो उसको जब जलाया तो वो क्या हो गया, डस्ट बन गई। ओके, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, मर्क्यूरिक ऑक्साइड को जलाने पर। अब जब आपने मर्क्यूरिक ऑक्साइड लिया था वो कितना था, वो क्या था, वो था आपके पास 100 ग्राम। आपने जलाया तो जो डस्ट हुई वो 93 और जो गैस थी वो 7 ग्राम हो गई। खत्म किया।
बात समझ में आ रही है कि जितना लिया था उत्पाद में उतना ही है, बस फर्क इतना है कि वो अलग-अलग अवस्थाओं में है। ओके, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। ये बात समझ में आई कि द्रव्यमान क्या रहा बच्चों, संरक्षित रहा, जितना था पहले अभिक्रिया से पहले और अभिक्रिया के बाद। एक बात और, अपन ने कोई भी अभिक्रिया करनी है तो उसमें यदि अभिकारक और उत्पाद का द्रव्यमान सिमिलर है, समान है, बदलता नहीं है, तो वो द्रव्यमान संरक्षण का नियम कहलाता है। ओके, तो बात समझ में आ गई। तो अब चलते हैं अपन अपनी परिभाषा की ओर। आपको स्क्रीन पर परिभाषा दिखाई दे रही है, मैंने वैसे ही आपको उदाहरण दे दिया था तो आपको समझ में आ गया होगा। और पास में एक सज्जन पुरुष भी बैठे हैं, उनको तो आप सब जानते ही होंगे, है ना, और नहीं जानते हैं तो आज जान जाएंगे। ये कौन है भाई? ये है कौन? ये है एंटोनी लेवोजियर, है ना, जिसका नाम अपन ने पहली क्लास में भी सुना था। बताओ जल्दी किस किस को याद है, फटाफट कमेंट में लिखो ये कौन है, जल्दी जल्दी बताइए। जिसने पहली क्लास को ध्यान से पढ़ा है उसको तो याद है, है ना। अब परिभाषा क्या है? किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में अभिकारक और उत्पाद जो होते हैं उनका द्रव्यमान हमेशा निश्चित होता है, उसको ना तो नष्ट किया जा सकता है, उसको ना ही उत्पन्न किया जा सकता है। वही क्या है? द्रव्यमान संरक्षण का नियम। ओके डन। परिभाषा, क्रियाकारकों का कुल द्रव्यमान उत्पाद का कुल द्रव्यमान के बराबर होता है, ना तो वृद्धि होती है ना ही कमी होती है। ये द्रव्यमान संरक्षण का नियम कहलाता है। और ये परिभाषा, ये नियम सबसे पहले किसने दिया था? एंटोनी लवोजियर ने दिया था। और ये क्या है? वो वैज्ञानिक है जिन्होंने रसायन विज्ञान शब्द की उत्पत्ति की थी, इसलिए इन्हें रसायन विज्ञान का जनक भी कहा जाता है। सबने सही कमेंट में लिखा है, वेरी गुड। अच्छे से क्लास में पढ़ रहे हैं, बहुत अच्छी बात है बच्चों। तो ये परिभाषा हो गई, ये आपकी क्लियर हो चुकी है। अब थोड़ा सा एक दो एग्जाम्पल से आपको और क्लियर कर दें ताकि बातें अच्छे से और समझ में आ जाए। पहला क्या है, आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है law of conservation of mass, है ना, सही है। कंजर्वेशन का मतलब होता है जो संरक्षित रहता है, ठीक है, ओके जी ओके। आपको दिख रहा है क्या? सबसे पहले सी एच फोर है ना, कार्बन और उसके चार हाइड्रोजन कुछ इस प्रकार नजर आ रहे हैं, बिल्कुल जी बिल्कुल। वहीं पर ऑक्सीजन दिखाई दे रहे हैं उसके इस तरह से दो, और यहाँ पर सी ओ टू और H2O, ठीक है। H2O कितने मोल? दो मोल दिखाई दे रहे हैं, सबको दिखाई दे रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये क्या भाई, क्या है? इनका आपने को क्या निकालना है? द्रव्यमान। इनका सबका क्या पता होना चाहिए भाई? द्रव्यमान पता होना चाहिए। जब द्रव्यमान पता होगा तो आप क्या कर सकते हैं, आसानी से चीजों को समझ सकते हैं। अगर आप आसानी से चीजों को समझेंगे तभी आपको बात समझ में आएगी। क्लियर? तो देखो, सबसे पहले द्रव्यमान क्या संरक्षित हुआ। अपन ने देखा कि कार्बन का कितना होता है, सी एच फोर लिखा है ना, तो कार्बन का कितना, कार्बन का होता है अपने पास बारह प्लस कितने हाइड्रोजन, चार, कितना द्रव्यमान, एक। हाँ या ना मेरे बच्चों, सही है। उसके बाद क्या है ये ऑक्सीजन प्लस ऑक्सीजन के कितना, दो है, और ये ऑक्सीजन है कितना, O2 का द्रव्यमान कितना, बत्तीस लिखा गया है ना बच्चों, हाँ या ना, लिख दिया। O2 का बत्तीस कैसे? सिंगल ऑक्सीजन की बात करो, एक ऑक्सीजन की बात करो, परमाणु क्रमांक आठ, भार सोलह, सही है। तो एक ऑक्सीजन का भार तो सोलह, तो बताओ दो का कितना हुआ, बत्तीस हुआ ना, आ गया बत्तीस, अब तो समझ में आ गया होगा। ठीक है जी, दो से हो गया, इनको जब जोड़ा तो क्या आ गया, अस्सी। ठीक है, आगे चलते हैं अगली पे। अगले में क्या कह रहे हैं, CO2। CO2 में क्या है अपने पास, CO2 जब अपन ने लिखा तो कार्बन का वही बारह प्लस ऑक्सीजन कितने, दो हैं, तो दो का अपन क्या कर सकते हैं, दो गुणा सोलह कर दो या बारह प्लस बत्तीस आ जाएगा चौवालीस, आ गया, हाँ या ना। अगला है वाटर, तो अट्ठारह अभी निकाल के मैंने दिखाया था, यहाँ कोई डाउट नहीं होना चाहिए। तो देखो सबसे बात इंपॉर्टेंट क्या है, ये तो मैंने इसलिए डिस्क्राइब कर दिया क्योंकि जिन बच्चों को नहीं पता है तो बच्चे यूं सोचते हैं ये कहाँ से आया मैम, बत्तीस कहाँ से आया, चौवालीस कहाँ से आया, थोड़ा सा मैंने खोल कर डिस्क्राइब कर दिया, राइट। अब आपको क्लियर रहेगा, दिमाग में कोई डाउट नहीं। तो यहां पर भी क्या है भाई, अपने पास यहां पर भी अस्सी है और यहां पर भी क्या है अस्सी, सही है। अस्सी ग्राम उधर अस्सी, अभिक्रिया से पहले अस्सी, अभिक्रिया के बाद भी अस्सी, तो दोनों में क्या है, द्रव्यमान समान है, यानी ये द्रव्यमान संरक्षण के नियम को फॉलो कर रहा है। बात क्लियर हो गई होगी, ठीक है। तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी। फटाफट जिनको नहीं आया है, जिनको ये चीज क्लियर नहीं थी, अब क्लियर हुई है, तो वो स्क्रीनशॉट ले लें ताकि आपको बात समझ में आ जाए। फटाफट देखें, जल्दी से करके दिखाओ कि आपने ये स्क्रीनशॉट ले लिया है। आगे चलते हैं, अगला एग्जाम्पल भी कुछ ऐसा ही है, ये आप सबको खुद करना है। फटाफट करो, देखिए जल्दी, फटाफट फटाफट फटाफट। क्या है भाई, इन्होंने क्या क्या ले लिया है? इन्होंने ले लिया है दो हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन गैस H2 form में है, है ना। तो एक बात ध्यान करो जिनको पता नहीं है, अगर बच्चों अपन हाइड्रोजन के भार की बात करें एक और H2 की बात करें तो दो, यस और नो, हाँ या ना, समझ आ गई होगी, है ना। एक हाइड्रोजन का एक तो दो हाइड्रोजन का H2 का कितना हुआ, दो ही तो हुआ। इसलिए यहाँ पर अपन जब लिखते हैं ना तो अपन लिखते हैं दो गुणा दो प्लस दो गुणा सोलह। ये बात दो का मीनिंग मैंने समझा दी है, आपको समझ में आ गया गया। वहीं पर अपन बात करें ऑक्सीजन की, एक ऑक्सीजन के लिए मैंने सोलह लिख दिया है। अब अगर मैं O2 लिखूं डायरेक्ट तो मैं बत्तीस भी लिख सकती हूँ। यहाँ पर मैं सोलह की जगह दो को हटा करके अपन क्या लिख सकते हैं, अपन क्या लिख सकते हैं भाई बच्चों, अपन लिख सकते हैं यहाँ पर क्या, डायरेक्ट बत्तीस। सही है, ये बात समझ में आ गई होगी। अब अपन चलते हैं आगे, तो अपने पास क्या है भाई, टू एच टू ओ है ना, तो टू एच टू ओ में कितना, दो गुणा कितना, दो, हाँ या ना, प्लस ऑक्सीजन में कितने हैं, दो प्लस सोलह। अब बच्चे सोच रहे हो मैडम ये दो कहाँ से आ गया, है ना, थोड़ी बहुत तो रहती है बच्चों को ऐसे लगता है कि क्या है। बेटा देखो यहाँ पर ध्यान देना, यहाँ पर हाइड्रोजन H2 क्या है, कितना लिखा हुआ है, दो ही तो लिखा हुआ है, यानी ये टू इसके साथ भी है और ये टू इसके साथ भी है। ओके, ताकि आपको बात समझ में आ जाए। ये बात बहुत बच्चों को कंफ्यूज करती है, इसीलिए मैं यहीं पर आपको वो क्लियर कर रही हूँ। ये तो यहाँ पर भी, ये भी यहाँ पर भी है, तो अपने को समझ में आ गया। तो ये H2 के आगे दो लिखा तो अपन ने लिख दिया H2 के, H2 का कितना होता है, दो, दो कितने हैं संख्या में दो, प्लस ऑक्सीजन कितना है, यहाँ एक दिख रहा है तो सोलह लिख दिया, और आगे कितना हुआ है दो, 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 राइट। यानी कि यहाँ पर लिखे हुए अंक पूरे यौगिक में उपस्थित तत्वों के साथ गुणा होता है। ओके, क्लियर हो गई होगी बात, ये बात तो समझ में आ गई। अब इसका निकालो, क्या आया, चार, दो दूनी चार प्लस क्या, बत्तीस, सही है। यहां पर क्या आया, चार प्लस बत्तीस, बताओ भाई हाँ या ना, बत्तीस चार छत्तीस, ये छत्तीस, दोनों का क्या है, अभिक्रिया से पहले और अभिक्रिया के बाद द्रव्यमान समान है। बात समझ में आ गई होगी। एकदम बेसिक से मैंने बताया है ताकि आपको एकदम छोटी छोटी बातें क्लियर हो। डन, क्लियर हो गई बात, समझ में आ गई होगी। ये तो था आपका द्रव्यमान संरक्षण का नियम, जिसके एग्जाम्पल अपन थोड़ा आगे करेंगे। उससे पहले अपन थोड़ा सा अगला नियम डिस्कस कर लेते हैं, जिसका नाम क्या है? स्थिर अनुपात का नियम। ठीक है, अब स्थिर अनुपात का नियम क्या है? आपको स्क्रीन पर कुछ लिखा हुआ नजर आ रहा है, है ना? वो तो ठीक है मैडम, दिख रहा है, पर हमें समझ कैसे आएगा? हम लोग स्थिर अनुपात को कैसे याद रख सकते हैं? स्थिर अनुपात को आप ऐसे याद रख सकते हैं, कोई भी यौगिक है उसमें तत्व तो है, एच टू एस ओ फोर है, एच टू ओ है, सी ओ टू है, ये सब तत्व यौगिक ही तो हैं, यौगिक अणु में यौगिक की स्थिति है। तो वहां पर आप उन तत्वों का जो अनुपात है वो देखोगे ना, तो आपको पता चलेगा कि वो अनुपात कभी नहीं बदलता है, चाहे वो कहीं से भी प्राप्त किया गया हो, राइट। तो इस परिभाषा को भी हम उदाहरण से ही परिभाषा तक जाएंगे ताकि आपको याद करने की जरूरत ही ना पड़े। नहीं पड़ेगी ना द्रव्यमान संरक्षण के नियम की परिभाषा आप याद नहीं करनी पड़ेगी ना, याद हो गई है वो, राइट। इतना तो मेरे को विश्वास है आप लोगों पर, राइट। चलो भाई बच्चों, तो आपको दिखाई दे रहा है स्थिर अनुपात का नियम, जिसमें लिखा है झरने का जल और झील का जल। जल तो जल है, नदी का हो, तालाब का हो, कुआं का हो, किसी जगह से ले लिया, ले तो लिया। जब लिया है तो उसका फॉर्मूला थोड़ी बदल गया कि नहीं भाई तालाब से लिया है तो एच टू ओ नहीं लिखेंगे, ऐसा है क्या? नहीं ना, ऐसा नहीं होता है। वाटर का फॉर्मूला तो एच टू ओ ही रहेगा ना भाई, आप कहीं से भी ले आओ। तो कहा कि जल का जो सूत्र है वो क्या रहता है, एच टू ओ ही रहता है, जिसमें हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, उनके द्रव्यमानों का अनुपात एक अनुपात आठ। कैसे कैसे आया एक अनुपात आठ? बच्चों के दिमाग में क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन की पहले को अभी सुलझा दिया जाएगा जी। भाई हाइड्रोजन एच और ऑक्सीजन, ठीक बात है। हाइड्रोजन की कितना, दो और ऑक्सीजन एक है ही, कितना लिया, दो गुना एक, और यहां पर क्या है, सोलह, दो और सोलह, दोनों क्या है, एक ही पहाड़े से कटोरे, एक ही टेबल से जा रहे हैं ना, एक आठ।
शायद बात समझ में आ गई होगी। इसी प्रकार आपको सबको निकालना है। कोई भी यौगिक आपके पास हो, उसमें उपस्थित तत्वों का अनुपात यदि नहीं बदल रहा है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि ये स्थिर अनुपात के नियम को व्यक्त कर रहा है। मेरे हिसाब से बात समझ में आ गई होगी आप सभी बच्चों को, राइट? तो चलते हैं आगे। अब अपन इसकी परिभाषा और इसको किसने दिया है उसके बारे में जान लेते हैं, राइट? ये जो बहुत ही अच्छे से सज्जन पुरुष अपने को स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं, इनको आप जानते हैं और नहीं जानते हैं तो आज जान जाएंगे, राइट? जिसका नाम क्या है भाई? जोसेफ प्राउस्ट। ओके, इन्होंने क्या कहा? परिभाषा समझ में आ गई ना? परिभाषा तो पहले ही समझ में आ गई क्योंकि उदाहरण अपने को पता चल गया। क्या है परिभाषा? स्थिर अनुपात के नियम के अनुसार किसी रासायनिक पदार्थ में तत्व सदैव निश्चित द्रव्यमान अनुपात में उपस्थित है, तो वही क्या है बच्चों? वो है आपका क्या? स्थिर अनुपात का नियम, राइट? अब इस नियम में अपन देखते हैं एक एग्जाम्पल लेकर, ठीक है? क्या एग्जाम्पल लें? जल का तो ले लिया मैडम, अब किसका लोगे? एक वही जिसे आप बहुत अच्छे से जानते हैं, पहचानते हैं, वही लेंगे। कौन है? CO2। ठीक बात है बच्चों। अब CO2 को कई तरीकों से लिख सकते हैं। For example C plus O two is equal to CO two, या यूं लिखें two C O plus O two is equal to two C O two. हाँ या ना? ऑक्सीजन कितने हो गए भाई? दो और दो चार और कार्बन दो। ठीक है, क्लियर हो गई बात, ये तो समझ में आ गया। अब देखो CO2 का अनुपात यहां पर इस रिएक्शन में देख लो और इसमें भी देख लो। इसमें CO2 जो है C और O2 आपने लिया तो क्या है, कितना है भाई? ध्यान देना, कार्बन का भार कितना होता है 12 और O2 का 32। सही है। दोनों किस पहाड़े से कटते हैं? चार के पहाड़े से, तीन अनुपात आठ। हाँ या ना? जल्दी बताओ फटाफट। सही है? यस और नो फटाफट कमेंट में लिखो, जल्दी जल्दी जल्दी। ओके, अब इसमें भी आ जाओ जरा।
ये लिखा है आपने टू सी ओ टू, यानी कि दो कार्बन और चार ऑक्सीजन, राइट? हाँ या ना, चार ऑक्सीजन, दो दूनी चार, राइट? आप चार ना लिखें तो आप इसको टू ओ टू भी लिख सकते हैं, कोई इशू नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहां पर कार्बन कितना हुआ भाई, दो गुणा बारह, और यहां पर कितना हुआ ऑक्सीजन, दो गुणा बत्तीस, सही है? आ जाओ आगे आगे फटाफट देके जल्दी करो। दो गुणा बारह, बारह बारह दूनी चौबीस, अनुपात कितना, चौसठ, हाँ या ना? अब ये भी क्या है, एक ही पहाड़े से कट रहे हैं, इनका अनुपात भी तीन, हाँ या ना? बात समझ में आ गई होगी। मैंने बहुत ही साधारण शब्दों में इस चीज़ों को समझाने की कोशिश की ताकि आपको कभी भी डाउट ना हो। बेटा यहाँ से क्वेश्चन कंफर्म है जो आएगा ही। किस तरह के क्वेश्चन आएंगे वो अभी प्रैक्टिस करेंगे तब पता चल जाएगा कि किस तरह से पूछा जाता है। ओके, बात समझ में आ गई तो फटाफट यस मैम लिख दें और इसका स्क्रीनशॉट जरा ले लें। ओके, फटाफट फटाफट ले लें। डन। चलो जी बच्चों, ये तो हुए आपके दोनों नियम। अब चलते हैं आगे, थोड़ा सा थ्योरी को साइड में रखते हैं और प्रैक्टिस करते हुए पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। क्या है जी क्वेश्चन? कह रहा है जी कि चार ग्राम हाइड्रोजन कुछ ऑक्सीजन के साथ। देखो बच्चों, अपन जब क्वेश्चन पढ़ते हैं ना तो जो चीज अपने को चाहिए या काम की है उसको वहीं पर अंडरलाइन कर दें। किसी भी क्वेश्चन को हल करने का ये एक बहुत अच्छा तरीका है, आप अप्लाई करके देखो, आपको अपने आप समझ में आ जाएगी बात। ठीक है भाई, हाइड्रोजन चाहिए ना, तो चार हाइड्रोजन तो होगी होगी चाहिए। ऑक्सीजन आपस में रिएक्शन करके पानी बनाता है और वो कितने ग्राम है, ठीक है। द्रव्यमान संरक्षण के नियम को लागू करके पता लगाइए कि कितनी ऑक्सीजन का उपयोग किया गया होगा। जल्दी जल्दी सब बच्चे फटाफट इस क्वेश्चन को करेंगे। क्यों? क्योंकि मैंने आपको एच टू ओ का एग्जाम्पल देकर ये द्रव्यमान संरक्षण अभी पीछे समझाया है। डन, फटाफट देखें, जल्दी कर दें ताकि मेरे को भी समझ में आ जाए कि मेरे बच्चे जो होनहार हैं वो मन लगाकर पढ़ाई कर रहे हैं जी। चलो फटाफट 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 कर लिया। अरे वाह, वेरी गुड, इतनी स्पीड तो भाई साहब बहुत होशियार बच्चे हैं मेरे, वेरी गुड। तो सबसे पहले आपने क्या किया, सबसे आपने लिखा होगा हाइड्रोजन ऑक्सीजन जल बनाते हैं, सही है, क्योंकि वही दिख रहा है, हाइड्रोजन ऑक्सीजन और जल, पानी बन गया। फिर आपने लिखा होगा कि अपने को दिया गया क्या है, हाइड्रोजन कितने ग्राम, चार ग्राम, ऑक्सीजन कितने ग्राम, एक्स ग्राम।
और पानी 36। एक्स क्यों लिखा मैडम? इसने लिखा ही नहीं है भाई, इसने कहा कुछ, तो कुछ तो अब क्या करेंगे, कुछ तो मैं क्या करूं, मुझे तो नहीं पता कुछ, तो मैंने एक्स मान लिया है ना, हम एक्स मान लेते हैं, ठीक बात। फिर आपने किया होगा कि द्रव्यमान संरक्षण के नियम के अनुसार क्या अभिकारकों का द्रव्यमान उत्पाद के द्रव्यमान के हमेशा क्या होता है, बराबर होता है। बिल्कुल सबने किया है ना, बिल्कुल बिल्कुल, बच्चे लिख रहे हैं कमेंट में, यस मैम हमने ऐसे ही किया है। वेरी गुड मेरे बच्चों, वेरी गुड, ऐसे ही पढ़ते रहो, बस जीवन सफल है। चलो जी चलो आगे, फिर अपन देखते हैं कि अपने कुछ ऐसा ही हुआ। अभिकारक कितना है, 4 ग्राम, उत्पाद अभिकारक 4 ग्राम है, यहाँ तो एक्स तो पता ही नहीं है, उत्पाद में कितना है पानी, 36 ग्राम। ओके हो गया जी, हो गया, बिल्कुल बिल्कुल। अब आगे अगला, इसको इस तरफ ले आए और ये इस तरफ आ गया, तो क्या हो गया, 36 माइनस 4 ग्राम, तो आंसर क्या आया जल्दी बताओ कमेंट में। बिल्कुल बिल्कुल, 36 माइनस 4, इतनी तो गणित सबको आती है, तो, तो और तुम तो वैसे भी होशियार हो, तुम्हें तो आनी ही आनी चाहिए। आंसर आया होगा सबका 32 ग्राम, सबका आंसर यही आया होगा। सही है जी, बिल्कुल, वेरी गुड वेरी गुड मेरे बच्चों, सबका आंसर सही है, सबने सही किया है। अब एक क्वेश्चन और जो आपकी स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है, क्वेश्चन क्या है जरा फटाफट पढ़ो। ये सब क्वेश्चंस आपको लिखने हैं भाई, आपको एग्जाम की दृष्टि से बड़े इंपॉर्टेंट है, इनमें से आएगा ही एक, पक्का है। यदि द्रव्यमान संरक्षण का नियम सत्य है तो कितना सोडियम क्लोराइड 34 ग्राम सिल्वर नाइट्रेट के साथ प्रतिक्रिया करके 17 ग्राम सोडियम नाइट्रेट और इतना ग्राम सिल्वर क्लोराइड उत्पन्न करेगा। क्या कह रहा है, कितना, क्वेश्चन मार्क हो गया, सोडियम क्लोराइड यानी NaCl। अब ये क्वेश्चन आप सभी को हल करना है, जैसे मैंने पहला पीछे जो क्वेश्चन कराया वो किया है, वैसे ही आप सबको हल करना है, ताकि आपको पता चले कि आपने प्रॉपर बिल्कुल सिस्टमेटिक होना चाहिए, तभी आंसर आएगा, वही मान्य होगा। अगर आपने कहीं से भी ऐसे ही आंसर निकाल दिए तो वो मान्य नहीं है। आंसर तो आ जाते हैं पर मेथड आना चाहिए, जिसको मेथड आ गया वो दूर तक जर्नी तय करेगा। जिनको केवल आंसर आ रहे हैं वो नहीं बैठे, क्योंकि केवल आंसर तो कहीं से भी कैसे भी लाए जा सकते हैं कई तरीकों से, लेकिन मेथड के साथ इसका मतलब आपको वो चीज आ रही है समझ में। ओके, तो चलते हैं। ये बात तो क्लियर हो गई, आपको बात समझ में आ गई। अब आपको इसमें से कोई ना कोई आंसर होगा, वो आपको देखना है।
नेक्स्ट क्लास में आपको मुझे इसका आंसर बताना है और मैं आपको इसका आंसर प्रॉपरली निकाल कर बताऊंगी कि क्या आपने ऐसे ही निकाला है, जिसके लिए आपको नेक्स्ट क्लास में आना होगा। तो ये क्वेश्चन होमवर्क है, आप सबको करना है। और उसके बाद स्थिर अनुपात के जो नियम के एग्जाम्पल है वो अपन नेक्स्ट क्लास में करेंगे, ताकि आप तब तक उनके एग्जाम्पल सर्च करें, क्वेश्चंस कैसे आ सकते हैं वो भी आप सर्च करो। कहते हैं थोड़ी मेहनत तो आपको भी करनी है। नेक्स्ट क्लास में मैं वो एग्जाम्पल भी करवाऊंगी, क्वेश्चंस जो बचे हुए हैं वो करवाएंगे ताकि आप भी उनको समझ सकें। तब तक आपको ये जितना मैंने आज पढ़ाया है वो सब पढ़ना है, उसको समराइज करना है, सबसे इंपॉर्टेंट बात। नेक्स्ट क्लास में ये सब होमवर्क में है, आपको करना ही है। ओके, तब तक आप पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you.